Hare Krishna. तो आप सभी का हमारे इस भागवत सप्ताह में हार्दिक स्वागत है। तो जो भी भक्तगण यहाँ पर उपस्थित हुए हैं या हमें अन्य सभी साधनों से देख रहे हैं, तो आप सभी का इस भागवत सप्ताह कथा में हार्दिक स्वागत है। ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। मुखं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घायते गिरिं यत्कृपातमहं वन्दे श्रीगुरुदीनतारिणीं परमानन्दमाधवं श्रीचैतन्येश्वरं। नमो विष्णुपदाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामीति नामिने। नमस्ते सारस्वती देवी गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंदा। Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयम् उदीरयेत्। नष्टप्रायेषु अभद्रेषु नित्यं भागवत सेवया भगवते उत्तमश्लोके भक्तिर्भवति नैष्ठिकी।
सच्चिदानन्दरूपाय विश्वोत्पत्त्यादिहेतवे तापत्राय विनाशाय श्रीकृष्णाय वयं नमः। कृष्णाय वासुदेवाय देवकीनन्दनाय च नन्दगोपकुमाराय गोविन्दाय नमो नमः। नमः पङ्कजनाभाय नमः पङ्कजमालिने नमः पङ्कजनेत्राय नमस्ते पङ्कजाङ्घ्रे। यं ब्रह्म वरुणेन्द्ररुद्रमरुत स्तुवन्ति दिव्यैस्त्वै वेदे सङ्गपदक्रम उपनिषदे गायन्ति यं सामगाः। ध्यानवस्थिततद्गतेन मनसा पश्यन्ति यं योगिनो यस्यान्तं न विदुः सुरसुरगणा देवायः तस्मै नमः। देवायः तस्मै नमः। तो गत दिवस में हमने श्रवण किया, शौनकादि ऋषि सूत गोस्वामी जी से प्रश्न करते हैं कि व्यासदेव जी को श्रीमद् भागवतम की रचना करने की प्रेरणा कैसे मिली और उन्होंने श्रीमद् भागवत ग्रंथ की रचना कैसे की। और श्रील शुकदेव गोस्वामी जी जो अपने जन्म से ही विरक्त थे, ब्रह्मलीन थे, उन्होंने इस ग्रंथ को कैसे सुना, उन्होंने श्रीमद् भागवतम को कैसे सुना। और परीक्षित महाराज जो इस पूरे भारत मंडल के सम्राट हुए, उन्होंने इस श्रीमद् भागवत का श्रवण कैसे किया सात दिन के लिए। तो उनके प्रश्न के उत्तर में सूत गोस्वामी जी विस्तार से बताते हैं कि श्रील व्यासदेव जी को कैसे नारद जी से प्रेरणा मिली इस भागवत ग्रंथ की रचना करने के लिए, कैसे श्रील शुकदेव गोस्वामी जी ने इस भागवत ग्रंथ को सुना। जब वो अपने जन्म होते ही वन की ओर भाग गए तो उनके पिता ने अपने शिष्यों को भेजा उनको वापस लेकर आने के लिए। उनके शिष्यों ने दो श्लोकों का उच्चारण किया, जिससे श्रील शुकदेव गोस्वामी बड़े आकर्षित हुए और वापस आकर उन्होंने व्यासदेव जी से पूरे भागवत ग्रंथ को सुना। और फिर हमने श्रवण किया कि परीक्षित महाराज का जन्म कैसे हुआ।
उनकी माता के गर्भ पर अश्वत्थामा ने ब्रह्मास्त्र से प्रहार किया और उनका जो गर्भ था, उत्तरा का जो गर्भ था, वो उस ब्रह्मास्त्र के प्रहार से जल रहा था। और उन्होंने उस अवस्था में भगवान को प्रार्थना की, भागते भागते भगवान की शरण में आई। इस संसार में मृत्यु के भय से बचाने वाले सिर्फ आप हैं। हे महायोगेश्वर, हे देवों के देव, हे सबकी रक्षा करने वाले, मैं आपकी शरण में हूं, आप ही मेरी रक्षा कर सकते हैं। और उसी समय पर भगवान ने उनके हृदय से उनके गर्भ के अंदर प्रवेश किया। अपना शंख और अपना शंख चक्र गदा पदम लेकर भगवान अपने गदा को इतनी तेजी से घुमा रहे हैं, ऐसा प्रतीत हो रहा है जैसे चक्कर घूम रहा हो। और उस ब्रह्मास्त्र का जो तेज था, उसका जो प्रभाव था, भगवान ने उसको नष्ट किया और उस बालक की उत्तरा के गर्भ में रक्षा की। और जो बालक गर्भ में था उसने देखा कि ये कौन व्यक्ति है इतना सुंदर और मेरी रक्षा करने के लिए यहां पर उपस्थित हुआ है। तो जब परीक्षित जी का जन्म हुआ तो उनका नाम क्या रखा गया? परीक्षित, जो सभी का परीक्षण कर रहे हैं कि कौन था वो व्यक्ति जिसको मैंने अपनी माता के गर्भ के अंदर देखा। तो इस तरह परीक्षित जी का जन्म हुआ और उनके जन्म के समय पर सभी ब्राह्मणों ने उनके भविष्य के बारे में बताया कि उनके गुण कैसे होंगे। परीक्षित महाराज एक बड़े महान राजा बनेंगे जिनके अंदर सभी सद्गुण संपन्न होंगे, वो अपनी प्रजा की सब तरह से रक्षा करेंगे, शिवी महाराज की तरह अपनी प्रजा का पालन करेंगे, भगवान राम की तरह वो मर्यादा पुरुषोत्तम होंगे। और युधिष्ठिर महाराज ने परीक्षित महाराज के जन्म पर सभी को बहुत सारे उपहार दिए, दान दक्षिणा दिया। और बाद में जब महारा-, भगवान कृष्ण इस धराधाम को छोड़कर वापस अपने स्वधाम गए और युधिष्ठिर महाराज को ये समाचार प्राप्त हुआ तो उन्होंने भी वानप्रस्थ ग्रहण करने का निश्चय किया। तो संक्षेप में ये सब कथा का वर्णन। भगवान के वापस अपने गोलोकधाम जाने के बाद सभी पांडव, युधिष्ठिर महाराज सहित सभी उनके जो अनुज भ्राता थे और द्रौपदी, उन्होंने राज्य का त्याग किया, अपने वस्त्रों आदि का त्याग किया और वन को प्रस्थान किया। और वन गमन के समय पर युधिष्ठिर महाराज ने परीक्षित महाराज को राजा नियुक्त किया। तो तब से परीक्षित महाराज का राज्यकाल आरंभ हुआ और उन्होंने अपने राज्यकाल में बड़ी कुशलता पूर्वक, धर्म पूर्वक अपने राज्य का राजभार संभाला, सभी प्रजा का पालन किया, प्रजा की रक्षा की। उनके राज्यकाल में सभी प्रजा बड़ी सुख से रह रही थी, बड़े धर्म का पालन करती थी।
और ऐसे ही चलते परीक्षित महाराज को कुछ समय बाद अपने राज्य में कली के कुछ लक्षण दिखाई देने आरंभ हुए। उनकी प्रजा धर्म से विमुख होती हुई दिखाई देने लगी। कुछ अन्य जो राजा थे वो धर्म के नियमों से विमुख होकर राज्य करने लगे। और जब परीक्षित महाराज को ये कली के लक्षण दिखाई देने आरंभ हुए तो उन्होंने निश्चय किया कि मुझे पूरे धरती का भ्रमण करना चाहिए और सभी जो राजा धर्म से विमुख हो रहे हैं उनको दंड देना चाहिए, उनको वापस धर्म के मार्ग पर लेकर आना चाहिए। तो ऐसा निश्चय करके परीक्षित महाराज ने अपनी सेना को तैयार किया और सेना के साथ पूरे भारत मंडल का भ्रमण करने के लिए निकल पड़े। जहां जहां भी परीक्षित महाराज जाते सभी जगह पर उनको अपने पूर्वजों का, पांडवों का गुणगान सुनने को मिलता। तो सभी लोग उनकी बड़ी प्रशंसा करते कि आपके जो वंशज थे वो भगवान के पार्षद थे, भगवान उनके घर पर रहे, उनकी सेवा तक भगवान करते थे। तो आपके जो वंशज थे वो सभी बड़े महान थे। तो इस तरह से परीक्षित महाराज को सब जगह पर इस तरह से कथाएं सुनने को मिलती। तो परीक्षित महाराज क्या हैं? सम्राट, पूरे भारत मंडल के सम्राट, और उनके नीचे बहुत सारे जो राजा हैं अलग-अलग राज्यों का राजभार संभाल रहे हैं। तो जहां भी जाते उनको प्रशंसा सुनने को मिलती। और आज के समय पर जो भी हमारे राजनीतिक नेता हैं, अगर कभी वो कहीं भ्रमण पर निकलें, अपने किसी दौरे पर निकलें, तो कितनी बार उनको प्रशंसा सुनने को मिलती है और कितनी बार लोग उनके ऊपर जूता चप्पल फेंकने के लिए उतारू रहते हैं। और उनको भीड़ जबरन तैयार करनी पड़ती है कि कुछ लोग आएं, उनकी भीड़ पे खड़े हों, उनके भाषण सुनने के लिए, उनके भाषण में तालियां बजाएं। पर परीक्षित महाराज के समय पर सभी प्रजा का उनके प्रति असीम प्रेम। तो ऐसे ही भ्रमण करते हुए सभी जो राजा धर्म से विमुख हो रहे थे उनको दंड देते हुए जब परीक्षित महाराज ऐसे भ्रमण कर रहे थे तो भ्रमण करते करते वो सरस्वती नदी के तट पर आए और वहां पर उनको एक विचित्र दृश्य दिखाई पड़ा। उन्होंने देखा कि एक बैल और एक गाय वहां पर खड़े आपस में वार्तालाप कर रहे हैं और उस बैल के तीन पैर टूट चुके हैं। बैल एक पैर पर खड़ा हुआ है और जो गाय है उसकी भी दशा बड़ी दयनीय है। और बैल और गाय आपस में वार्तालाप कर रहे हैं और बैल गाय को क्या बोल रहा था कि तुम्हारी ये दयनीय अवस्था क्यों है, तुम इतनी दुखी अवस्था में क्यों हो? क्या तुम इस बात से दुखी हो कि अभी आने वाले समय पर तुम्हारे ऊपर बहुत अत्याचार किए जाएंगे?
लोग आने वाले समय में कलयुग में गाय को मान सम्मान प्रदान नहीं करेंगे, उल्टा गाय का शोषण करेंगे, गाय का वध किया जाएगा, गो हत्या की जाएगी, गो मांसाहार किया जाएगा। क्या तुम इस अत्याचार को सोचकर दुखी हो? क्या तुम ये सोचकर दुखी हो कि अभी आने वाले समय पर सभी लोग कितने दूषित हो जाएंगे, जो स्त्रियां हैं वो दूषित हो जाएंगी, सब घर घर में कलह होगा? क्या तुम इन सब बातों को लेकर दुखी हो? या तुम इस बात को सोचकर दुखी हो कि जो भगवान तुम्हारी रक्षा करने के लिए इस पृथ्वी पर अवतार ग्रहण करके आए, अभी वो वापस अपने स्वधाम चले गए हैं? तो बैल और गाय आपस में इस तरह से वार्तालाप कर रहे थे। और ये बैल और गाय वास्तव में कौन थे? परीक्षित महाराज अपनी दिव्य दृष्टि से ये देख पाए कि ये बैल और गाय कोई ऐसे साधारण बैल और गाय नहीं है, ये बैल वास्तव में धर्म है और ये गाय के रूप में पृथ्वी देवी है। तो धर्म और पृथ्वी आपस में इस तरह से बात कर रहे थे कि पृथ्वी के ऊपर अभी आने वाले समय पर बहुत अत्याचार होंगे और बैल रूपी धर्म जो एक टांग पर खड़ा था, उसके तीन पैर टूट चुके थे, वो धर्म को दर्शा रहा था कि धर्म के जो चार पिलर हैं, जो धर्म के चार स्तंभ हैं, उसमें से तीन स्तंभ टूट चुके थे और धर्म सिर्फ एक स्तंभ पर खड़ा था। तो परीक्षित महाराज अपनी दिव्य दृष्टि से ये देख पाए और उनका ये वार्तालाप सुन पाए। और गाय जो पृथ्वी उस गाय के रूप में थी, पृथ्वी देवी धर्म को क्या उत्तर दे रही है कि वास्तव में मैं भगवान के इस धराधाम को छोड़कर अपने स्वधाम गोलोकधाम पर वापस जाने से दुखी हूं। भगवान जब अवतार ग्रहण करके इस पृथ्वी पर प्रकट हुए तो भगवान अपने चरण चिन्हों से भ्रमण करते थे, मुझे अपने चरण चिन्हों से सुशोभित करते थे, मेरा रोम रोम हर्षित हो जाता था। पर अभी मैं भगवान के संग से वंचित हो चुकी हूं, मैं भगवान से विरह सहन नहीं कर पा रही हूं, इसलिए मैं इस दयनीय अवस्था में हूं, इस दुखी अवस्था में हूं। और उसी समय परीक्षित महाराज ने देखा कि एक शूद्र व्यक्ति जो राजा की वेशभूषा में था, वो उस बैल के पैरों पर प्रहार कर रहा था, जो उसका एक पैर बचा हुआ था उसको भी अपने गदा से प्रहार कर रहा था, उसको भी तोड़ने का प्रयत्न कर रहा था। परीक्षित महाराज इस बात को सहन नहीं कर पाए, अपनी तलवार निकालकर उसी समय पर अपने रथ से कूद पड़े। ए दुष्ट, ठहर जा, कौन है तू जो इस बैल का पैर तोड़ने का प्रयत्न कर रहा है, इस गाय और बैल का इस तरह से शोषण कर रहा है? तो परीक्षित महाराज ने अपनी तलवार निकाली और उसी समय पर उसको दंड देने के लिए दृढ़ हो गए।
तो देखिए, उस समय पर परीक्षित महाराज ये सहन नहीं कर पाए कि किसी बैल पर और गाय के ऊपर अत्याचार किया जाए। और आज के समय पर जब हम देखते हैं कि गाय के ऊपर इतना अत्याचार हो रहा है, गो हत्या की जा रही है, बैल हत्या की जा रही है, हमारी आंखों के सामने कई बार गाय के साथ दुर्व्यवहार किया जा रहा है, पर हम अपनी आंखें बंद करके वहां से गुजर जाते हैं कि इससे मेरा क्या लेना देना। पर वास्तव में परीक्षित महाराज यहाँ पर क्या दर्शा रहे हैं कि अगर कोई गाय के ऊपर, बैल के ऊपर प्रहार करता है तो उसी समय पर उसको मृत्युदंड तक देने के लिए तैयार हो जाना चाहिए। तो ये उस समय का नियम था। परीक्षित महाराज बोल रहे थे कि मेरे रहते हुए मेरी प्रजा को कौन इस तरह से कष्ट पहुंचा रहा है। तो प्रजा का अर्थ ये नहीं है कि सिर्फ मनुष्य, जहां तक कि सभी जानवर भी प्रजा का भाग हैं। जैसे शिवी महाराज ने एक कबूतर की जान बचाने के लिए अपने शरीर का मांस तक दान में दे दिया, क्योंकि उन्होंने बोला ये कबूतर भी मेरी प्रजा है और उसकी रक्षा करना मेरा धर्म है। और आज के जो नेता हैं उनको मनुष्य की रक्षा करना, मनुष्य की अपनी प्रजा को संभालना भारी हो रहा है। वो बाकी प्रजा को तो कैसे कंसिडर करेंगे कि मेरी ये सब जो जानवर हैं वो भी हमारी प्रजा का भाग हैं। तो राजा का कर्तव्य है कि वो अपनी पूरी प्रजा को धर्म के अनुसार चलाए, उनको धर्म के मार्ग पर नियुक्त करे। जैसे युधिष्ठिर महाराज के समय पर जो सभी प्रजा थी वो धर्म का पालन करती थी। उस समय पर सभी लोग निर्जल एकादशी व्रत करते थे। आज तो 90% लोगों को ये पता नहीं होगा कि एकादशी होती क्या है, और निर्जल एकादशी की तो बात दूर की है। तो उस समय पर सभी लोग धर्म का पालन करते थे और परीक्षित महाराज ने जब देखा कि कुछ लोग धर्म से विमुख हो रहे हैं, उन्होंने उसी समय निश्चय किया कि उनको धर्म के मार्ग पर लाया जाए। तो ये राजा का, नेता का कर्तव्य है अपनी प्रजा को धर्म के मार्ग पर चलाना। पर आजकल हम क्या देख रहे हैं कि कलयुग का प्रभाव इतना बढ़ चुका है, जो हमारे नेता हैं, जो पॉलिटिशियंस हैं, जो लीडर्स हैं, वो ना तो स्वयं धर्म के मार्ग पर रहते हैं, ना ही प्रजा को धर्म के मार्ग पर रखना चाहते हैं। तो आजकल सब जगह अधर्म बढ़ता जा रहा है। तो उस बैल रूपी धर्म के जो तीन पैर टूट चुके थे और चौथे पैर पर प्रहार किया जा रहा था, वो ये चार पैर किस चीज को दर्शाते हैं? ये धर्म के चार स्तंभ हैं। ये चार स्तंभ क्या हैं?
तपः शोच क्षमा सत्यम, तो ये जो चार स्तंभ हैं धर्म के, तपः ऑस्टेरिटी, शोच क्लीनलीनेस, क्षमा या दया मर्सी, सत्यम ट्रुथफुलनेस। तो धर्म इन चार पैरों पर खड़ा है और धर्म के जो चार में से तीन पैर हैं वो लगभग टूट चुके हैं और जो चौथा पैर है वो भी टूटने के ही कगार पर है, सत्य। तो धर्म के जो तीन पैर, तपः, शोच और दया, तो ये तो पूरी तरह से आजकल के युग में खत्म हो चुके हैं। एक बार एक व्यक्ति को बोला कि भैया आप ये मदिरापान क्यों करते हो, आप ये मांसाहार क्यों करते हो, अवैध स्त्री संग क्यों करते हो, आपको पता ही इसमें कितना पाप का कार्य है, ये सब पाप करने से आपको नरक के, नरक में जाना पड़ेगा, नरक की यातनाएं सहन करनी पड़ेंगी। तो व्यक्ति बोलते हैं अच्छा ये सब पाप के कार्य हैं, तो वो शर्मा जी वो भी मांसाहार करते हैं, वो भी नरक में जाएंगे। हाँ बिल्कुल वो नरक में जाएंगे। वो वर्मा जी वो भी खूब मदिरा पान करते हैं, वो भी नरक में जाएंगे। अरे हाँ भाई वो भी नरक में जाएंगे। वो पांडे जी वो भी अवैध स्त्री संग करते हैं, वो उन्होंने तो अपने घर के बाहर एक और संबंध स्थापित कर रखा, वो भी नरक में जाएंगे। हाँ भाई वो भी नरक में जाएंगे। तो वो सब नरक में जा रहे हैं तो मैं अकेला स्वर्ग में जाकर क्या करूंगा, मैं भी नरक में ही जाऊंगा। मेरे जब सभी मित्र लोग नरक में जा रहे हैं तो मैं अकेला स्वर्ग में जाकर क्या करूंगा। तो लोग एक दूसरे को देखते हुए सब पाप के कार्यों में लीन हो रहे हैं और अपना जो रास्ता है नरक में जाने का उसका प्रबंध कर रहे हैं, उसको निष्कंटक कर रहे हैं। देखिए नरक में जाने के लिए कितने पाप के कार्य करने पड़ेंगे, मांसाहार करना, मदिरा पान करना, अवैध स्त्री संग करना, तो ये सब पाप के कार्य है और इन सब कार्यों को करने में बहुत पैसा खर्च करना पड़ता है। देखिए मांसाहार करना वो शाकाहार से ज्यादा एक्सपेंसिव है, उसमें ज्यादा पैसा लगता है। कोई अगर ऑरेंज जूस पिए और कोई ये विस्की ब्रांडी पिए तो विस्की ब्रांडी ऑरेंज जूस से ये गाजर का जूस इन सब से बहुत ज्यादा महंगा है, कॉस्टली है। और अगर कोई बाहर कुछ अवैध संग करता है, बहुत पैसा खर्च करना पड़ता है। घर पे एक पत्नी को और बच्चों को संभालना मुश्किल है और बाहर अगर कोई एक और अवैध स्त्री को रख रहा है उसके ऊपर कितना खर्चा करना पड़ता है उसको संभालने के लिए, उसकी जरूरतें पूरी करने के लिए, इच्छाएं पूरी करने के लिए। तो इन सब चीजों में कितनी एनर्जी, कितनी ऊर्जा, कितना पैसा खर्च होता है। और इतना पैसा खर्च करके लोग कहां जा रहे हैं, इतने मेहनत करके नरक में जाने का प्रबंध कर रहे हैं।
तो आजकल सभी लोग धर्म से विमुख हो रहे हैं। जो धर्म के तीन स्तंभ हैं वो पूरी तरह से ढह चुके हैं, टूट चुके हैं। और परीक्षित महाराज ने जैसे ही उस शूद्र को उस धर्म रूपी बैल के ऊपर आक्रमण करते देखा तो उसके ऊपर टूट पड़े कि मैं तुम्हें मृत्यु दंड दूंगा। और जैसे ही उस शूद्र ने परीक्षित महाराज को अपनी तलवार लेकर उसकी ओर बढ़ते हुए आगे आते हुए देखा तो एकदम से घबरा गया और परीक्षित महाराज के चरणों में गिर पड़ा कि मुझे क्षमा कीजिए। तो ये जो शूद्र था, जो राजा के रूप में था, वास्तव में कौन था? ये कली पुरुष। तो कली अपना प्रभाव बढ़ाने का प्रयत्न कर रहा है। कली जो इस कलयुग का दुष्प्रभाव है उसको बढ़ाने के लिए धर्म के जो पैर हैं उनको तोड़ रहा है, धर्म के जो स्तंभ हैं उनको गिराने का प्रयत्न कर रहा है। और परीक्षित महाराज को देखकर वो उनके चरणों में गिर पड़ा कि मुझे क्षमा कीजिए, मैं भी आपकी प्रजा हूं, मेरी रक्षा कीजिए, मैं आपके शरण में हूं। और जैसे ही श-, कली ने परीक्षित महाराज का शरण ग्रहण किया, अभी परीक्षित महाराज का गुण क्या है कि जो भी उनकी शरण में आए उसकी रक्षा करना, उसको शरण प्रदान करना। तो कली ने जैसे ही परीक्षित महाराज का शरण ग्रहण किया, परीक्षित महाराज ने बोला कि मैं तुम्हें मृत्यु दंड नहीं दूंगा, पर तुम्हें कुछ तो दंड देना पड़ेगा। तुम मेरे राज्य में नहीं रह सकते, तुम मेरे राज्य में अपना ये दुष्प्रभाव नहीं बढ़ा सकते। जब तक मैं राज कर रहा हूं कलयुग का प्रभाव नहीं फैल सकता। तो कली ने परीक्षित महाराज को बहुत प्रार्थना किया कि आप मुझे कुछ तो स्थान दीजिए, मैं भी आपकी प्रजा हूं, मुझे भी कहीं रहने का स्थान प्रदान कीजिए। परीक्षित महाराज ने बोला तुम मेरे राज्य में कहीं नहीं रह सकते। और जब परीक्षित महाराज ने ऐसा बोला तो वो कली पुरुष घबरा गया कि आपके राज्य में मैं नहीं रह सकता तो मैं कहां पर रहूंगा, इस पूरी धरती पर आप ही का तो राज्य है, तो मैं कहां जाऊंगा, आप मुझ पर कृपा कीजिए, मुझे कहीं तो रहने का स्थान दीजिए। तो कली के बार-बार प्रार्थना करने पर परीक्षित महाराज ने उसको चार स्थान प्रदान किए। तो ये चार स्थान क्या हैं? द्यूतम पानम स्त्रिय सूना यत्र धर्मश्चतुर्विधः। तो ये चार स्थान यहां पर अधर्म का निवास हो सकता है। द्यूतम, यहां पर द्यूत क्रीड़ा किया जा रहा हो, गैम्बलिंग किया जाता हो। पानम, यहां पर मदिरा पान होता हो। स्त्री, यहां पर अवैध स्त्री संग होता हो, वैश्यवृत्ति की जाती हो, मांसाहार किया जाता हो। तो यहां पर गैम्बलिंग होती हो, मदिरा पान होता हो, अवैध स्त्री संग होता हो, मांसाहार होता हो। तो इन चार स्थानों पर अधर्म का निवास है। और परीक्षित महाराज ने बोला कि ये चार स्थान, इन चार जगहों पर तुम निवास कर सकते हो। तो ये चार स्थान क्या हैं? तो धर्म के जो चार स्तंभ हैं, तपः शौचम दया सत्यम। तो इन चार स्तंभों के विपरीत ये चार क्रियाएं हैं जो इन चार धर्म के स्तंभों को विध्वंस करती हैं। जो तप है, जो इंटॉक्सिकेशन मदिरा पान है, वो तपा को भंग करता है। अगर कोई व्यक्ति बहुत मदिरा पान करता है तो वो कहां से तपस्या कर पाएगा? तपह करना है तो सुबह जल्दी उठिए, ध्यान कीजिए। पर अगर कोई व्यक्ति मदिरा पान कर रहा है, रात को बारह बारह दो दो बजे तक क्लबों में जाता है, मदिरा पान करता है, वो सुबह कैसे उठ पाएगा? क्या वो तपस्या कर पाएगा? सुबह आठ बजे उसकी नींद खुलेगी तो सर घूम रहा है, सर चकरा रहा है, उसको सबसे पहले तो उठ के पहले तो उसको अपना नशा उतारना पड़ेगा। तो जो व्यक्ति मदिरा पान करता है वो तपस्या नहीं कर सकता। तो मदिरा पान से, नशा करने से जो तपह का स्तंभ है वो गिरता है। और शौचम, क्लीनलीनेस, क्लीनलीनेस कैसे टूटता है? अवैध संग करने से। तो क्लीनलीनेस मतलब बाहर की हमारी सफाई और अंदर मन की सफाई, तो दोनों को साफ करना बहुत आवश्यक है। और जब व्यक्ति अवैध संग में लीन रहता है तो उसका जो शौच है, जो मन की क्लीनलीनेस है और बाहर की क्लीनलीनेस है, वो दोनों नष्ट होती हैं। और मांसाहार करने से दया का स्तंभ नष्ट होता है। जिस व्यक्ति के अंदर इतनी क्रूरता है, इतनी निर्दयता है कि वो दूसरों का वध करने से नहीं कतराता, अपने छह इंच की जिह्वा को संतुष्ट करने के लिए जो छह फुट के जानवर का वध करने से नहीं चूकता, उस व्यक्ति के अंदर दया की भावना कैसे आएगी? तो जो दया का स्तंभ है वो मांसाहार करने से नष्ट होता है। और चौथा स्तंभ सत्य, सत्य का स्तंभ द्यूत से, गैम्बलिंग से, जो स्पेक्यूलेटिव बिजनेस है, जो किसी व्यक्ति के अंदर ये लालच की भावना है कि मैं किसी ना किसी ढंग से अधिक से अधिक धन अर्जित करूं, तो जो अवैध धंधा करते हैं, अवैध कार्य करते हैं अधिक धन अर्जन करने के लिए, तो उससे ये सत्य का जो स्तंभ है वो नष्ट होता है। तो इसलिए परीक्षित महाराज ने बोला कि यहां पर भी ये चार क्रियाएं होती हों, जहां पर मदिरापान होती हो, यहां पर मांसाहार होता हो, अवैध स्त्री संग होता हो, जहां पर नशा होता हो, उन चार जगह पर कली रह सकता है। और वहां पर क्योंकि कलयुग का प्रभाव वहीं पर फैल सकता है, वहीं से कलयुग का आरंभ होता है। और कली ने जब ये सुना तो कलयुग ने, कली पुरुषा ने फिर से परीक्षित महाराज को प्रार्थना किया कि आप मेरे ऊपर कृपा कीजिए, आपके राज्य में तो ये चार स्थान कहीं दिखाई नहीं पड़ेंगे, आप इतने धर्मपूर्वक राज्य कर रहे हो, आपके राज्य में सभी प्रजा धर्म के नियमों का पालन करती है, तो मुझे ये स्थान कहां पर मिलेंगे रहने के लिए? तो आप मुझे कृपया करके कोई और स्थान भी प्रदान कीजिए।
तो ना तो आपके राज्य में कहीं पर द्यूत होता है, कोई खुलेआम कोई जुआ खेलता है, ना ही कोई खुलेआम आपके राज्य में कोई मदिरा गृह हैं, ये क्लब्स हैं, पब्स हैं कि जहां पर लोग आते मदिरा पान करते हो, ना ही कहीं वैश्यवृत्ति होती है और ना ही खुलेआम पशुओं का वध किया जाता है अपने जीवा की संतुष्टि के लिए। तो ये सब जगह मुझे नहीं मिलेगी, आप मुझे कुछ और जगह प्रदान कीजिए। तो कली के निवेदन करने पर परीक्षित महाराज ने उसको एक और स्थान प्रदान किया, जात रूपम अधत प्रभु। तो परीक्षित महाराज ने उसको एक और स्थान दिया कि जहां पर भी अवैध धंधा होता हो, जहां पर लोग अवैध कार्य करते हो अधिक धन अर्जन करने के लिए। तो अगर हम सीधा सीधा अर्थ देखें जात रूपम का, जो लिटरल मीनिंग है उसको बोलते हैं सोना। तो ज्यादातर लोग इसकी अनुवाद करते हैं कि परीक्षित महाराज ने काली कली पुरुषा को स्थान दिया कि जहां पर भी सोना है आप वहां पर रह सकते हो। तो क्या वास्तव में ऐसा हो सकता है? क्योंकि उस समय पर जो करेंसी है वो क्या है? सोने के सिक्के। तो सभी के पास सोना है, सभी के पास गोल्ड है। तो परीक्षित महाराज ऐसे कैसे बोल सकते हैं उसको कि जहां पर भी सोना है तुम वहां रह सकते हो? तो कली सभी जगह पर रह सकता है फिर तो। तो वास्तव में इसका अर्थ ये था कि जहां पर भी लोग अवैध कार्य करते हो धन अर्जित करने के लिए, ब्लैक मनी, जहां पर ब्लैक मनी है, कली वहां पर रह सकता है, वहां पर अपना प्रभाव बढ़ा सकता है। क्योंकि जहां पर भी अवैध धंधा होता हो, जहां पर भी लोग अवैध कार्य करते हो धन अर्जित करने के लिए, वहां पर ये बाकी सब चीजें भी अपने आप आ जाएंगी। क्योंकि आप देखिए, जो व्यक्ति बड़े धर्म पूर्वक अपना कार्य कर रहा है, अपना व्यवसाय कर रहा है, पैसा अर्जन करने के लिए, अपना परिवार का पालन पोषण करने के लिए, तो उसके पास इन सब चीजों के लिए समय नहीं है। पर जहां पर भी ग्रीड है, लालच है, अवैध कार्य हैं, अधिक से अधिक धन अर्जन करने के लिए, जहां पर लोगों के पास ब्लैक मनी है, वहां पर बाकी के ये सब चार पाप के कार्य भी अपने आप आ जाते हैं। वही लोग नशा वृत्ति करने में अधिक से अधिक उत्सुक रहते हैं, वही लोग मांसाहार करने में अधिक से अधिक उत्सुक रहते हैं, कैसीनोज में जाना, पब्स में जाना, होटलों में जाना, अवैध स्त्री संग करना, तो ये सब कार्य भी वहां पर अपने आप ही होते हैं। तो जहां पर अवैध कार्य हो वहां पर कलिपुरुष निवास कर सकता है। तो उस समय पर परीक्षित महाराज ने उसको ये चार स्थान और पांचवां स्थान प्रदान किया।
क्योंकि लोग समझते हैं कि परीक्षित महाराज ने उसको सोने में रहने का स्थान प्रदान किया और कली उसी समय पर चढ़कर उनके मुकुट के अंदर बैठ गया, क्योंकि परीक्षित महाराज ने भी तो सोने का मुकुट पहन रखा था। कली ने परीक्षित महाराज के मुकुट के अंदर निवास नहीं किया। तो आगे चलकर हम इसका वर्णन और विस्तार से सुनेंगे। तो परीक्षित महाराज ने कली को ये पांच स्थान प्रदान किए, पर यह प्रश्न उठा कि परीक्षित महाराज ने कली को जीवित क्यों छोड़ दिया? जब कली अपना प्रभाव बढ़ाना चाहता था, जब उसका इतना दुष्प्रभाव है कि वो सभी को दूषित कर सकता है, तो परीक्षित महाराज ने कलयुग को जीवित कैसे छोड़ दिया? कली पुरुषा को उसको उसी समय पर मृत्यु दंड क्यों नहीं दिया? तो यहां पर बताया जाता है कि परीक्षित महाराज वो क्या थे? सारग्रही। परीक्षित महाराज अपनी दिव्य दृष्टि से देख पाए कि कलयुग के अंदर बहुत सारे बुरे लक्षण हैं, पर कलयुग के अंदर एक अच्छा गुण भी है। अच्छा गुण क्या था कि अन्य युगों में जो पहले के युग थे, सत्य युग और त्रेता युग, उस समय पर अगर लोग अच्छा कार्य करते थे तब जाकर उनको उसका फल प्राप्त होता था। तो अच्छा कार्य करने के लिए सिर्फ सोचना ही नहीं, उसको वास्तव में जब करना पड़ेगा, जब करेंगे तब जाकर उसका फल प्राप्त होगा। और अगर किसी ने बुरा करने का सोचा पर किया नहीं, सिर्फ सोचने मात्र से उसको उस बुरे कर्म का फल प्राप्त होगा। तो सत्य युग में और त्रेता युग के समय पर क्या प्रभाव था? अच्छा कार्य करने से ही फल प्राप्त होगा। अगर किसी ने सिर्फ अच्छा कार्य करने का सोचा पर किया नहीं तो उसको फल नहीं मिलेगा, और बुरा कार्य करने का सिर्फ सोचा और किया नहीं तब भी फल प्राप्त होगा उसको, उसका परिणाम भुगतना पड़ेगा। पर कलयुग में क्या विशेषता है कि अगर किसी ने अच्छा कार्य करने का सोचा पर किया नहीं तब भी उसको उस कार्य को करने का फल प्राप्त होगा। और बुरा कार्य करने के बारे में सोचा और बुरा कार्य नहीं किया तब बुरा कार्य करने का फल प्राप्त नहीं होगा। बुरा कार्य जब तक किया नहीं जाएगा तब तक उसका फल नहीं मिलेगा, और अच्छा कार्य करने का सिर्फ सोचने मात्र से उसको फल प्राप्त होगा। तो ये कलयुग की विशेषता, कलयुग में कितनी छूट प्राप्त है। तो अगर हम सुबह उठकर सोचें, आज मैं सौ गायें ब्राह्मणों को दान कर रहा हूं, आज मैंने इतना पैसा भगवान के मंदिर में दान दिया, आज मैंने इतने ब्राह्मणों को भोग कराया, आज मैंने इतनी गौओं की सेवा की, उनको चारा खिलाया, उनको गुड़ खिलाया, तो सिर्फ सोचने मात्र से, अगर किसी ने किया भी नहीं, सिर्फ उठकर ये सोचा, तब भी उसको इस सब का फल प्राप्त होगा।
तो हम सबको एटलीस्ट इतना तो करना चाहिए कि सुबह उठकर ये सोचें कि आज मैं इतना ब्राह्मणों को भोग करा रहा हूं, इतनी गायों की सेवा कर रहा हूं, इतना भगवान के मंदिर में दान दे रहा हूं, तो इतना सिर्फ सोचने मात्र से आपको उसका लाभ प्राप्त होगा। और अगर आप सिर्फ सोचने से संकल्प करते हो तो कभी देना भी आ ही जाएगा, तो वास्तव में भी आपसे वो पुण्य कार्य हो ही जाएगा। पर उसके विपरीत अगर कलयुग में किसी ने ये सोचा, किसी से कुछ द्वेष की भावना रखी, किसी के प्रति कुछ गलत भावना रखी, पर उस कार्य को किया नहीं, तो उसको उसका फल प्राप्त नहीं होगा। पर इसका अर्थ ये नहीं है कि हमें अपने हृदय में कुछ गलत भावनाएं रखनी चाहिए, गलत विचार लाने चाहिए, दूसरों के बारे में बुरा सोचना चाहिए कि मैं तो सिर्फ सोच ही रहा हूं, कुछ कर थोड़ी रहा हूं, तो इसका फल थोड़ी प्राप्त होगा। पर वास्तव में होता क्या है कि अगर हमारे मन में गलत भावनाएं हैं, गलत विचार हैं, किसी के बारे में हम बुरा सोचते हैं, तो वो धीरे-धीरे हमारे क्रिया में भी आ ही जाएगा। कभी ना कभी हमसे वो कार्य हो ही जाएगा, या तो हमारे वचनों से या वास्तव में हमारे कार्य में। तो इसलिए बुरा सोचने से बचना चाहिए। तो कलयुग के अंदर ये एक अच्छा गुण कि सिर्फ अच्छा सोचने से फल प्राप्त होगा और बुरा कार्य जब तक नहीं किया तब तक उसको उसका फल नहीं भुगतना पड़ेगा। तो परीक्षित महाराज सारग्रही थे जो इस बात को देख पाए और इसलिए उन्होंने कली को सिर्फ दंड देकर छोड़ दिया। उन्होंने उसको सीमित कर दिया कि तुम कहां-कहां पर रह सकते हो। और भागवत के अंत में एक और वर्णन आता है कि कलयुग के अंदर एक और क्या विशेषता है। कलयुग के अंदर विशेषता है कि भगवान का सिर्फ नाम जप करने मात्र से व्यक्ति इस कलयुग के दुष्प्रभाव से मुक्त हो सकता है, भगवान को प्राप्त कर सकता है। अन्य युगों में अगर भगवान को प्राप्त करना हो तो बहुत कठिन तपस्या करनी पड़ती है, बहुत परिश्रम करना पड़ता है। सत्य युग में लोग हजारों हजारों वर्षों तक भगवान का ध्यान करते थे, इतनी कड़ी तपस्या करते थे। त्रेता युग में भगवान को प्रसन्न करने के लिए महान महान यज्ञ किए जाते थे, जिसमें इतना धन संपत्ति का व्यय होता था। पर कलयुग में जो एक अच्छा लक्षण है कि सिर्फ भगवान का नाम जप करने से, भगवान का स्मरण करने से व्यक्ति इन सभी विकारों से मुक्त हो सकता है। तो कलयुग में ये एक विशेषता। कलेर दोषे निधे राजन अस्त एक महान गुना, कीर्तनादेव कृष्णस्य मुक्त संघो परम व्रजेत। कि सिर्फ भगवान का नाम का जप करने से, भगवान कृष्ण के नाम का कीर्तन करने से इस कलयुग के प्रभाव से बचा जा सकता है।
तो चाहे इस कलयुग में बहुत दोष हैं, अपना ये प्रभाव बढ़ा रहा है, पर अगर अगर हमें इस प्रभाव से बचना है तो सदैव भगवान के नामों का जप करते रहना चाहिए। तो ये भगवान का नाम का जप क्या है? हमारे लिए इंश्योरेंस पॉलिसी, एक छाते के समान है। बारिश में अगर हमें बारिश से बचना है तो हम एक छाता ग्रहण करते हैं, अपने सर के ऊपर छाता पकड़ते हैं ताकि हम उस बारिश की बूंदों से बच सकें। और इस कलयुग में तो ये सब जो दुष्प्रभाव हैं इनकी वर्षा हो रही है, और उस दुष्प्रभाव से बचने के लिए कौन सा छाता धारण करना पड़ेगा? भगवान के नाम रूपी छाता, ताकि हम इस कलयुग के प्रभाव से बच सकें। तो उस कली पुरुषा को दंड देने के बाद परीक्षित महाराज वापस आए और एक दिन वो अपने राज्य में शिकार करने के लिए गए, भ्रमण करने के लिए गए। और भ्रमण करते करते वो इतना प्यास से व्यथित हो गए, उनको इतनी प्यास लगी कि उन्होंने एक साधु का आश्रम देखा, एक महात्मा का आश्रम देखा और उस आश्रम के अंदर प्रवेश करते हैं कुछ पानी पीने की शंका से कि मुझे यहां पर कुछ पानी का व्यवस्था मिल जाएगा। तो अपनी प्यास बुझाने के लिए उस आश्रम में गए। श्रृंगी ऋषि वहां पर तपस्या में लीन थे, वो अपनी ध्यान अवस्था में थे। उन्होंने परीक्षित महाराज को आते हुए नहीं देखा और परीक्षित महाराज ने उस समय पर क्या समझा कि ये वास्तव में कोई ध्यान नहीं कर रहे हैं, ये मुझे आते हुए देखकर भी मुझे इग्नोर कर रहे हैं, ये तपस्या में बैठे होने का ऐसा प्रतीत हो रहा है जैसे सिर्फ ढोंग कर रहे हों। क्योंकि परीक्षित महाराज प्यास से इतने व्यथित थे, एक क्षण के लिए जैसे उनकी बुद्धि विस्मृत हो गई, उनके मन में क्रोध की भावना आई कि ये मेरा स्वागत ना करके ध्यान में रहने का ढोंग कर रहे हैं। देखिए उस समय पर जो सब साधु महात्मा थे, जो ऋषिगण भी थे, वो राजा के प्रति उनके हृदय में बड़ा भाव रहता था कि ये जो राजा हैं ये भगवान के प्रतिनिधि हैं, तो इसलिए राजा का सम्मान किया जाता था। अगर कोई राजा किसी साधु के आश्रम में आता था तो उसको बड़े सम्मान पूर्वक उनका रिसेप्शन होता था, उनको सम्मान पूर्वक स्थान प्रदान किया जाता था, उनके चरण धुलाए जाते थे, उनकी सेवा की जाती थी। तो जब परीक्षित महाराज ने यह देखा कि समीक ऋषि अपनी तपस्या में लीन हैं, उनको ऐसा प्रतीत हुआ कि जैसे वो ढोंग कर रहे हैं। उन्होंने क्रोध में आकर सोचा कि इस ढोंगी को इसका उचित दंड देना चाहिए। तो उन्होंने देखा पास में एक मृत सर्प पड़ा था, उन्होंने उस मृत सर्प को उठाया और उस ऋषि के गले में माला की तरह पहना दिया कि इनका उचित सम्मान इसी तरह से किया जाए। किसी ढोंगी साधु का सम्मान करने के लिए उसके गले में मृत सर्प की माला पहना दिया। और परीक्षित महाराज उस समय पर मृत सर्प की माला पहनाकर वहां से चले गए। और जैसे ही वो आश्रम से बाहर गए, उसी समय पर उनके हृदय में यह भावना आई कि मैंने ये बड़ा गलत कार्य किया है। तो लोगों को लगता है कि परीक्षित महाराज के मुकुट में उस समय पर कली ने अपना निवास किया, क्योंकि परीक्षित महाराज ने बोला था कि तुम सोने में निवास कर सकते हो, जो वास्तव में सोना नहीं, अवैध यहां पर धन हो। तो लोगों की यह भावना रहती है कि परीक्षित महाराज के मस्तक पे कली ने निवास किया, इसलिए उससे प्रभावित होकर परीक्षित महाराज ने इस तरह का घृणित कार्य किया कि वो अपना बुद्धि को खो बैठे और उनसे इस, इतना निंदनीय कार्य हुआ। पर वास्तव में अगर वास्तव में ये कली का प्रभाव होता तो परीक्षित महाराज को एक क्षण के बाद इस बात का आभास नहीं होता, अपने कार्य के ऊपर वो इस तरह से निंदित नहीं होते, उनको शोक नहीं होता कि मैंने ये गलत कार्य किया। जैसे ही वो उस आश्रम से बाहर निकले, उसी समय पर उनको ये शोक हुआ उनके हृदय में कि ये मैंने बड़ा गलत कार्य किया, एक ऋषि का अपमान किया और इसका अवश्य ही कुछ फल प्राप्त होगा, मुझे इसका कुछ दुष्परिणाम भुगतना पड़ेगा। तो उनके हृदय में ये भावना थी और वो अपने को अपने आप को उसके लिए पूरी तरह से तैयार कर रहे थे कि मुझे इसका परिणाम, इसका दंड भुगतना पड़ेगा। तो वास्तव में ये सब घटना क्यों हुई? ये भगवान की ही प्रेरणा। भगवान जैसे अर्जुन को उन्होंने मोह में डाला, भगवान ने अर्जुन को मोह में डाला ताकि अर्जुन के माध्यम से ये bhagvat geeta पूरे संसार को दी जा सके, इस bhagvat geeta का ज्ञान सभी को प्राप्त हो सके। तो उसी तरह से परीक्षित महाराज को भगवान एक निमित्त बना रहे हैं ताकि उसके माध्यम से ये श्रीमद् भागवत ग्रंथ पूरे संसार को मिल सके, ये भागवत कथा हम सभी को मिल सके, इसलिए परीक्षित महाराज को निमित्त बनाया गया। तो परीक्षित महाराज वापस अपने महल में आए और दूसरी तरफ समीक ऋषि, उनका जो पुत्र था, वो बाहर अपने मित्रों के साथ खेल रहा था। एक मित्र ने आकर उसको सूचना दिया कि एक राजा तुम्हारे आश्रम में आए और तुम्हारे पिता के साथ इस तरह दुर्व्यवहार किया, उन्होंने तुम्हारे पिता के गले में एक मृत सर्प की माला पहना दिया। और श्रृंगी जो समीक ऋषि के पुत्र थे, जो कि मात्र तेरह चौदह वर्ष की आयु के थे, एक बालक जिनको अभी पूरी तरह से सही गलत का आभास नहीं था, उन्होंने क्रोध में आकर उसी समय पर अपने हाथ में जल लिया और परीक्षित महाराज को श्राप दे दिया कि मैं ब्राह्मण पुत्र तुम्हें यह श्राप देता हूं, तुम्हें मेरे पिता का अपमान किया है, तक्षक पक्षी के डसने से तुम्हारी मृत्यु होगी।
तो उन्होंने इसी समय पर उनको एक श्राप दे दिया। और जैसे ही वो अपने पिता के पास रोते रोते पिता का ध्यान भंग हुआ, उन्होंने देखा उनके गले में मृत सर्प की माला है, उसने उन्होंने सांप को उतार कर फेंका। और जब उनको ये सब घटना का पता चला कि परीक्षित महाराज यहां पर आए थे, मैंने उनका आप भगत नहीं किया और उन्होंने क्रोध में मुझे ये सर्प की माला पहना दी और मेरे पुत्र ने क्रोध में आकर उनको श्राप दे दिया। परीक्षित महाराज ने पूरी तरह से उस श्राप को स्वीकार किया कि ये मेरा जो गलत कार्य था उसका ही परिणाम है, और उन्होंने सब कुछ त्याग करने का निश्चय किया। परीक्षित महाराज ने उस श्राप को सहृदय से स्वीकार किया और अपने आप को तैयार किया, सब कुछ त्याग कर अपने राज्य का त्याग किया, अपनी सब संपत्ति का त्याग किया, अपने जो राजसी वस्त्र थे उनका त्याग किया और राज्य को छोड़कर वन में जाने का निश्चय किया। देखिए, परीक्षित महाराज को यह समाचार मिला कि सात दिन के बाद उनकी मृत्यु होने वाली है, तो उनके पास सात दिन का नोटिस था और उन्होंने अपने आप को तैयार करना शुरू किया उस मृत्यु का स्वागत करने के लिए। हमारे पास ये नोटिस जरूरी नहीं है कि आएगा। कितने लोगों को ये सूचना मिलती है कि आपकी मृत्यु होने वाली है। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनका रोड एक्सीडेंट में मृत्यु हो जाता है, उनको एक क्षण की भी सूचना नहीं मिलती, एक क्षण का भी नोटिस नहीं मिलता कि अभी आगे आने वाले क्षण में आपकी मृत्यु होने वाली है। परीक्षित महाराज ने सोचा अभी मुझे सब चीजों का त्याग करना चाहिए, ये भगवान की ही मेरे ऊपर कृपा है, मुझे इन सब चीजों को त्याग कर भगवान के ऊपर ध्यान लगाना चाहिए। तो परीक्षित महाराज ने सब चीजों का त्याग किया, अपने राज्य का त्याग किया, अपने पुत्र जन्मजय को राजा बनाया और सब चीजों का त्याग करके निकल पड़े। परीक्षित महाराज गंगा के किनारे पर आए, सब वस्त्रों का भी त्याग किया, सिर्फ उन्होंने क्या पहन रखा, एक लंगोट। देखिए, एक महान राजा जो पूरी पृथ्वी का राज्य कर रहा हो, एक क्षण में सब चीजों का त्याग कर दिया। गंगा के किनारे पर आए, वहां पर बहुत सारे ऋषिगण थे, सबसे उन्होंने यही प्रश्न किया, यही प्रार्थना की कि मेरे पास सात दिन समय शेष बचा है, मुझे क्या करना चाहिए। तो सभी लोगों ने अपना अलग-अलग अनुभव बताया, अलग-अलग अपना निष्कर्ष बताया। किसी ने बोला आप तप कीजिए, किसी ने बोला आप कुछ यज्ञ कीजिए, आप ध्यान कीजिए, आप कुछ पश्चाताप कीजिए। तो सभी ने अलग-अलग विषयों में बताया। तो वहां पर और बहुत सारे ऋषिगण उपस्थित होने लगे, बहुत ऋषियों का तांता जमा हो गया वहां पर। और उस समय पर शुकदेव गोस्वामी जी का भी वहां पर आगमन हुआ। शुकदेव गोस्वामी जी कैसे प्रतीत हो रहे हैं? जैसे कुछ सोलह वर्ष का बालक हो, तो उनके मुखमंडल पर इतना तेज, इतना आभा। और जैसे ही शुकदेव गोस्वामी उस सभा में उपस्थित हुए, सभी ने उठकर उनको प्रणाम किया।
उनको बैठने के लिए एक आसन प्रदान किया, तो उनको व्यास आसन दिया गया कि आप इस सभा के लीडर बनिए, आप सभी को गाइड कीजिए। परीक्षित महाराज ने शुकदेव गोस्वामी जी का स्वागत किया, उनको प्रणाम किया, उनको बोला ये मेरा सौभाग्य है कि आप यहाँ पर उपस्थित हुए हैं, ये भगवान की ही मुझ पर असीम कृपा है, क्योंकि आप तो पूरी तरह से विरक्त हैं, आप पूरी जगह सब जगह पर भ्रमण करते रहते हैं, किसी जगह पर भी आप अधिक समय पर नहीं ठहरते। आपके बारे में ये प्रसिद्ध है कि आप ज्यादा से ज्यादा कितना समय ठहरते हैं, जितना समय लगता है गाय को दूध दुहने के लिए। तो आप स्वच्छंद सब जगह पर विचरण करते हैं, पर आप आज विचरण करते करते यहां पर आए तो ये कोई कोइंसिडेंस नहीं हो सकता, ये भगवान की ही कृपा है कि आप यहां पर उपस्थित हुए हैं। तो परीक्षित महाराज शुकदेव गोस्वामी जी की स्तुति कर रहे हैं और शुकदेव गोस्वामी जी परीक्षित महाराज की स्तुति कर रहे हैं उस समय पर कि आप एक महान राजा, आपके ऊपर भगवान की असीम कृपा, आपकी रक्षा करने के लिए भगवान ने आपकी माता के गर्भ में प्रवेश किया और आपके जो परिवार के सदस्य थे वो भगवान के पार्षद रह चुके हैं, भगवान का उतने उनके प्रति कितना स्नेह था। तो दोनों परस्पर एक दूसरे की स्तुति कर रहे हैं। और शुकदेव गोस्वामी जी जब अपने आसन पर विराजमान हुए तो परीक्षित महाराज ने शुकदेव गोस्वामी जी को कुछ प्रश्न किए। तो उनके प्रश्न क्या थे? पहला प्रश्न कि जो व्यक्ति मृत्यु के निकट हो उसका क्या कर्तव्य है, उसको क्या करना चाहिए, क्या सुनना चाहिए। पर साधारणतया सभी व्यक्तियों को क्या करना चाहिए, क्या सुनना चाहिए, किसकी पूजा करनी चाहिए, किसका कीर्तन करना चाहिए, किसके नाम का जप करना चाहिए। तो उनका प्रश्न क्या था कि जो व्यक्ति मृत्यु के करीब है उसका क्या कर्तव्य है और साधारणतया सभी व्यक्तियों का क्या कर्तव्य है, आप उसके बारे में मुझे बताइए। ये परीक्षित महाराज अपने आप को पूरी तरह से तैयार कर रहे हैं अपनी मृत्यु के लिए। और उस मृत्यु की सफलता क्या है, मृत्यु के समय पर हम पूर्णतः सफलता कैसे प्राप्त कर सकें, उसके लिए क्या करना चाहिए। और इस संसार में साधारणतः सभी प्राणियों को अगर मृत्यु का समाचार भी मिले तो भी हमारा यही रहता है कि अभी मैंने अपना इच्छाओं को पूर्ण नहीं किया, पहले तो हमें यही बात का आभास नहीं होता कि मेरी मृत्यु कभी भी आ सकती है। जहां तक कि हम देखते हैं इस संसार में सभी की मृत्यु आ रही है, रोज कितने लोग मर रहे हैं, पर हम सबको लगता है, बाकी सब व्यक्तियों को लगता है कि मेरी मृत्यु कभी नहीं आएगी। तो युधिष्ठिर महाराज को भी जब वो लोग अज्ञातवास की ओर जा रहे थे, अपना बारह वर्ष का वनवास समाप्त करके जब वो अज्ञातवास में प्रवेश कर रहे थे, तो उस समय पर सभी पांडवों को प्यास लगी और जल की तलाश में वो एक तालाब पर आए और यक्ष ने सभी से प्रश्न किए और चार पांडव अर्जुन, भीम, नकुल, सहदेव उस यक्ष के प्रश्न का उत्तर ना देने की वजह से उन्होंने सीधा उस जल को पीने का प्रयत्न किया और मृत्यु हो गई। और जब युधिष्ठिर महाराज वहां पर आए, उस यक्ष ने उनको भी प्रश्न पूछे और युधिष्ठिर महाराज को एक प्रश्न पूछा गया कि इस संसार में सबसे विचित्र बात क्या है? युधिष्ठिर महाराज ने उसका उत्तर दिया, इस संसार में सबसे विचित्र क्या है? अहनि अहनि भूतानि गच्छन्ति यमालयम शेष स्थावर विच्छन्ति किम आश्चर्य मत परम। यही सबसे अधिक आश्चर्य की बात है कि इतने लोग मृत्यु के घाट को उतर रहे हैं, मृत्यु को प्राप्त हो रहे हैं, पर जो बाकी व्यक्ति शेष बचे हैं वो सोचते हैं कि मेरी मृत्यु कभी नहीं आएगी, मैं हमेशा जीवित रहूंगा। तो इससे अधिक विचित्र, इससे अधिक आश्चर्य क्या हो सकता है? तो परीक्षित महाराज यहां पर प्रश्न कर रहे हैं कि हमारा कर्तव्य क्या है, साधारणतः सभी का कर्तव्य क्या है और जो व्यक्ति मृत्यु के करीब है उसका क्या कर्तव्य है। और शुकदेव गोस्वामी जी ने उनके प्रश्न का उत्तर देना आरंभ किया कि सभी प्राणियों का क्या कर्तव्य है। तस्मात् भारत सर्वात्मा भगवान ईश्वरो हरि श्रोतव्य कीर्तितव्यश्च स्मर्तव्यश्च इच्छता भयम। अगर कोई व्यक्ति निर्भय होना चाहता है, वास्तव में निडर बनना चाहता है, तो उसको क्या करना चाहिए? श्रोतव्य कीर्तितव्यश्च स्मर्तव्यश्च, तो उसको श्रवण करना चाहिए, कीर्तन करना चाहिए, स्मरण करना चाहिए। किसका? इस संसार के व्यक्तियों का नहीं कि इस संसार में कोई प्रसिद्ध व्यक्ति है, कोई अभिनेता है, कोई नेता है, तो उनका कीर्तन, उनका श्रवण, उनका स्मरण नहीं। किसका कीर्तन, श्रवण, स्मरण करना चाहिए? भगवान का। सर्वात्मा भगवान ईश्वरो हरि, तो भगवान हरि का ही श्रवण करना चाहिए, उनकी कथाओं का श्रवण करना चाहिए, उनके नाम का जप करना चाहिए, उनका सदैव स्मरण करना चाहिए। उसी से व्यक्ति निर्भय बन सकता है, निडर बन सकता है। तो इस संसार में सभी को किसी ना किसी बात का भय है, और सबसे बड़ा भय किस चीज का रहता है? मृत्यु का। मृत्यु सबसे अधिक भयभीत है। कोई भी व्यक्ति मृत्यु प्राप्त करना नहीं चाहता।
और अगर किसी व्यक्ति को अभय बनना है तो भगवान की कथाओं का श्रवण करना चाहिए, और ये सभी के लिए है। तो यहां पर तीन शब्दों का प्रयोग किया शुकदेव गोस्वामी जी ने, सर्व आत्मा, भगवान, ईश्वर। तो एक ही व्यक्ति के लिए ये तीनों शब्द हैं। भगवान सर्वात्मा है, वो सबके हृदय में परमात्मा के रूप में विराजमान है। तो इन तीन अलग-अलग शब्दों का, जिनका एक ही अर्थ है, तीन बार क्यों प्रयोग किया गया? तो शुकदेव गोस्वामी जी ये बात को दर्शा रहे हैं कि जो व्यक्ति भगवान का ध्यान करते हैं, भगवान को परमात्मा के रूप में अपने हृदय में देखना चाहते हैं, उनको अपने हृदय में पकड़ना चाहते हैं, तो उनके लिए सर्वात्मा का प्रयोग किया गया। तो ये ध्यानी है वो भी भगवान को प्राप्त कर सकते हैं। भगवान तो सबके हृदय में परमात्मा के रूप में विराजमान है। और जो साधक हैं, जो भगवान के भजन कीर्तन करते हैं, उनको इस बात का भय रहता है कि क्या हम भगवान को आकर्षित कर पाएंगे, क्या हम भगवान की ओर आकर्षित हो पाएंगे। तो इसलिए शुकदेव गोस्वामी जी इस शब्द का प्रयोग कर रहे हैं, भगवान। भगवान का अर्थ क्या है? भगवान, जिनके पास सभी ऐश्वर्य हों। तो भगवान अपने ऐश्वर्यों से सभी को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। तो इसलिए हमारे हृदय में इस बात की कोई शंका नहीं होनी चाहिए कि क्या मैं भगवान की ओर अपना आकर्षण बना पाऊंगा कि नहीं, क्या मैं भगवान को अपनी ओर आकर्षित कर पाऊंगा कि नहीं। तो भगवान सभी को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। और तीसरा शब्द प्रयोग किया गया ईश्वर। तो जो अपनी इंद्रियों का कंट्रोल करना चाहते हैं, अपनी इंद्रियों का दमन करना चाहते हैं, अपने मन का दमन करना चाहते हैं भगवान को प्राप्त करने के लिए, उनको इस बात का भय रहता है कि क्या हम अपनी इंद्रियों को वश में कर पाएंगे, मन को अपने वश में कर पाएंगे भगवान को प्राप्त करने के लिए। तो यहां पर शब्द का प्रयोग किया जा रहा है ईश्वर। ईश्वर का अर्थ क्या है कि भगवान सभी चीजों के कंट्रोलर हैं। तो भगवान आपको शक्ति प्रदान करेंगे अगर हमारा निश्चय दृढ़ है, अगर हमारे अंदर इच्छा प्रबल है भगवान को समझने के लिए, भगवान को प्राप्त करने के लिए, तो भगवान हमें सहायता करेंगे हमारी इंद्रियों को, हमारे मन को अपने वश में करने के लिए, क्योंकि भगवान ही सब चीजों के कंट्रोलर हैं, सबको अपने वश में कर सकते हैं। तो शुकदेव गोस्वामी जी ने बताया कि सभी को भगवान का कथा का श्रवण करना चाहिए, भगवान के पवित्र नामों का जप करना चाहिए और भगवान का स्मरण करना चाहिए। सभी को इस बात की आवश्यकता है कि वो अपने जीवन के अंत में भगवान का स्मरण कर पाए, तभी उनको अपने किसी भी कर्म का वास्तव में फल प्राप्त होगा। तो चाहे कोई कर्म योगी है, ध्यान योगी है, ज्ञान योगी है, अगर उनको कोई परम लक्ष्य अपना जीवन का प्राप्त करना है जो कि है भगवान की प्राप्ति, उसके लिए उनको भक्ति को अपने जीवन में अपनाना ही पड़ेगा। भगवान का स्मरण करना ही पड़ेगा, तभी उनको परम सफलता प्राप्त हो सकती है। इसलिए भगवान bhagvat geeta में क्या बोलते हैं? अंतकाले च मामेव स्मरण मुक्त्वा कलेवरम। अपने जीवन के अंत में जो कोई मेरा स्मरण करता है तो वो मुझे प्राप्त करेगा। तो इसलिए सभी का कर्तव्य है कि वो भगवान का स्मरण करें, और जो व्यक्ति मृत्यु के निकट है, मृत्यु के करीब है, उसका तो परम कर्तव्य है कि वो भगवान का स्मरण कर पाए। तो भगवान का स्मरण करना मृत्यु के समय पर आवश्यक है। तो कोई व्यक्ति सोच सकता है कि मृत्यु का जब समय आएगा तो मैं भगवान का नाम लूंगा, तो ये तो बड़ा आसान है। जब मैं मरने वाला होऊंगा तो अंत में बोलूंगा Hare Krishna और मैं भगवान को प्राप्त कर लूंगा, इसमें क्या कठिनाई है? तो कठिनाई ये है कि भगवान का जो नाम है वो एकदम से हमारी जिह्वा पर नहीं आएगा। भगवान का स्मरण एकदम से नहीं आएगा मृत्यु के समय पर, क्योंकि पूरे जन्म, पूरे जीवन भर हमारी जो आसक्तियां रही हैं, जिन चीजों के अंदर हमारा ध्यान रहा है पूरा जीवन, वही सब चीजें हमें मृत्यु के समय पर ध्यान में आएंगी। तो इसलिए अगर मृत्यु के समय पर हमें भगवान का स्मरण करना है, भगवान का नाम लेना है, तो हमें जीवन भर भगवान का स्मरण करने का अभ्यास करना चाहिए। जब तक भगवान का नाम जप करने का, भगवान का स्मरण करने का अभ्यास नहीं होगा, तो जीवन के अंत में भी भगवान का स्मरण नहीं कर पाएंगे। अगर किसी व्यक्ति को अपनी परीक्षा में पास होना है तो ऐसा नहीं है कि वो परीक्षा से एक घंटा पहले सोचेगा चलो अभी मैं किताब खोलकर थोड़ा पढ़कर देखता हूं कि क्या है इस किताब में, सब किताब के पन्ने उलट पुलट कर देखे और सोचे कि वो सब जो ज्ञान है किताब का वो एकदम से मेरे दिमाग में प्रवेश कर जाएगा। या एग्जाम से पहले किताब को अपने सर के साथ छुआया और सोचा कि किताब का सब जो ज्ञान है मेरे मस्तिष्क में प्रवेश कर जाएगा। तो ऐसा नहीं होता। अगर किसी को अपना एग्जाम में पास होना है तो उसको नियमित रूप से उसको पढ़ना पड़ेगा, उसका अभ्यास करना पड़ेगा, तब वो जाकर उस परीक्षा में सफल हो सकता है। तो उसी तरह से जो जीवन है मृत्यु के समय पर उसकी परीक्षा है, और उस परीक्षा में पास होना मतलब भगवान को प्राप्त करना, भगवान के धाम में वापस पहुंच पाना। और उस परीक्षा में पास होने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? मृत्यु के समय पर भगवान को स्मरण करना, भगवान के नाम का जप करना। अंत काले च मामेव स्मरण मुक्त्वा कलेवरम। तो यहां पर भी शुकदेव गोस्वामी जी क्या बता रहे हैं? अंते नारायण स्मृति। सभी को चाहिए कि भगवान का, श्री नारायण का, भगवान विष्णु का, भगवान कृष्ण का, भगवान राम का वो स्मरण कर पाए। तो ये सिर्फ उनकी कर्तव्य नहीं है जो मृत्यु के करीब हैं, ये सभी व्यक्तियों का कर्तव्य है। इसलिए फिर से शुकदेव गोस्वामी एक बार फिर से बोलते हैं, तस्मात् सर्वात्मना राजन हरि सर्वत्र सर्वदा श्रोतव्य कीर्तितव्यश्च स्मर्तव्यो भगवान निरानाम। तो भगवान जो पुरुषों में उत्तम है, पुरुषों में श्रेष्ठ हैं, उनकी कथाओं का श्रवण करना चाहिए, उनके नाम का कीर्तन करना चाहिए, उनका स्मरण करना चाहिए। जो भगवान सभी जगह पर उपस्थित हैं, इसलिए उनका हर जगह पर हर समय पर स्मरण करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि सिर्फ मृत्यु के समय पर, सर्वत्र सर्वदा। बाकी सब भी जो भी मार्ग हैं, कर्म का मार्ग है, योग का मार्ग है, ध्यान का मार्ग है, ज्ञान का मार्ग है, हो सकता है व्यक्ति उसको किसी उचित स्थान पर ही कर पाए या किसी उचित समय पर ही कर पाए। अगर किसी को ध्यान करना है तो उसके लिए उचित समय होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपने भरपेट भोजन किया और उसके बाद आप बोलोगे अभी मैं अनुलोम विलोम करूंगा बैठकर, अभी मैं अपनी एक टांग पकड़कर इधर से पीछे से निकालकर यहां पर ऐसे लगाऊंगा, तो वो सब नहीं कर पाओगे। तो उसका एक उचित समय है। पर भगवान के नाम का जप करना, भगवान का स्मरण करना, वो किसी भी अवस्था में किया जा सकता है, किसी भी समय पर किया जा सकता है। हो सकता है आप भगवान के अर्च विग्रह की भी सेवा कभी ना कर पाओ, हो सकता है कि मंदिरों के द्वार भी बंद हो जाएं। कभी-कभी ऐसा समय आता है, कोई ऐसी महामारी फैली कि भगवान के मंदिर भी बंद हो गए, तो कोई व्यक्ति भगवान के मंदिर में भी नहीं जा सकता अर्च विग्रह का दर्शन करने के लिए, उनकी अर्चना वंदना करने के लिए। पर फिर भी भगवान का नाम का जप किया जा सकता है, भगवान का स्मरण किया जा सकता है। आने वाले समय में ऐसी परिस्थितियां बन सकती हैं कि मंदिर भी ना रहें, आपको भगवान की अर्चना वंदना करने के लिए ऊपर रोक लगा दी जाए। पर क्या कोई आपके ऊपर रोक लगा सकता है कि आप अपने मस्तिष्क में, अपने मन में, अपनी जिह्वा से भगवान का नाम ले सको, भगवान का स्मरण कर सको? तो हरि सर्वत्र सर्वदा श्रोतव्य कीर्तितव्य स्मर्तव्यश्च, भगवान का कीर्तन श्रवण स्मरण हर समय करना चाहिए। हिरण्यकशिपु एक ऐसा राक्षस असुर हुआ जिसने सबके ऊपर प्रतिबंध लगा दिया कि कोई भगवान का नाम नहीं लेगा, कोई विष्णु का नाम नहीं लेगा, कोई भगवान की सेवा नहीं करेगा। उल्टा उसने बोला सभी मेरे नाम का जप करेंगे, ओम हिरण्यकशिपु नमः, ओम हिरण्यकशिपु नमः। तो सबके ऊपर प्रतिबंध लगा दिया कि कोई भी विष्णु का नाम नहीं लेगा। पर उनका स्वयं का पुत्र प्रहलाद, वो हर समय भगवान विष्णु का नाम जप करते, भगवान का स्मरण करते, बाकियों को भी बताते। तो उनको इतनी पीड़ाएं दी गई, इतने उनके ऊपर कष्ट दिए गए, इतनी तरह से उनको मारने का प्रयत्न किया गया, पर उन्होंने भगवान का स्मरण करना बंद नहीं किया, भगवान के नाम का जप करना बंद नहीं किया। तो भगवान के नाम का जप, भगवान का स्मरण हर परिस्थिति में किया जा सकता है और किया जाना चाहिए।
तो इसलिए शुकदेव गोस्वामी ने यहां पर बताया, तस्मात् सर्वात्मनः राजन हरि सर्वत्र सर्वदा श्रोतव्य कीर्तितव्यश्च स्मर्तव्यो भगवान नराणाम। और जैसे ही परीक्षित महाराज को यह सुना, परीक्षित महाराज ने कि भगवान का सब जगह पर स्मरण करना चाहिए, नाम जप करना चाहिए, भगवान की भक्ति ही सर्वश्रेष्ठ है, तो उनके हृदय में यह भाव हुआ कि मैं मानता हूं भगवान की भक्ति सर्वश्रेष्ठ है, वो सर्वसंपन्न है, पर आप मेरी वेदना सुनिए, मेरा निवेदन सुनिए, मेरे पास सात दिन का समय शेष है, तो क्या सात दिन में मैं इस जीवन की सफलता प्राप्त कर पाऊंगा? जैसे अगर कोई व्यक्ति बोले कि मुझे एक करोड़ रुपए की आवश्यकता है, इस महीने के अंत में मुझे एक करोड़ रुपया चाहिए, और दूसरा व्यक्ति उसको बोले आपको बहुत अधिक पैसा अर्जन करना है, बहुत अधिक पैसा कमाना है, तो आप ये व्यवसाय कीजिए। अगर आप, अगर कोई डॉक्टर है या कोई लॉयर है तो बहुत पैसा कमा सकते हैं, एक साल में उनकी आमदनी कितने कितने लाख रुपया हो सकती है। पर वो व्यक्ति बोलेगा मानता हूं मैं इस व्यवसाय से बहुत अधिक धन अर्जन किया जा सकता है, पर मेरी दुविधा क्या है, मुझे एक महीने में एक करोड़ रुपया चाहिए। तो परीक्षित महाराज का अंदर भाव हो सकता है कि भगवान का कीर्तन करना, नाम जप करना, स्मरण करना, ये बहुत शक्तिशाली है, पर क्या ये सात दिन के समय में मुझे सफलता प्रदान कर पाएगा? तो शुकदेव गोस्वामी ने बोला सात दिन, आप सात दिन की बात कर रहे हो, सात दिन तो बहुत अधिक समय है, आप बैठो, मैं आपको भगवान की कथा का श्रवण कराऊंगा, आपके पास तो सात दिन का समय है। यहां पर तो ऐसे ऐसे व्यक्ति हुए जो उन्होंने एक मुहूर्त के अंदर, एक पल के अंदर अपने जीवन की सफलता को प्राप्त किया। तो क्या उदाहरण है? खटवंग महाराज। खटवंग महाराज को जैसे ही पता चला कि उनके जीवन की अवधि सिर्फ एक महीना, एक पल शेष बची है, तो उन्होंने सब चीजों का त्याग किया और भगवान का ध्यान किया, भगवान के ऊपर अपना ध्यान केंद्रित किया, भगवान का स्मरण किया और उन्होंने परम गति को प्राप्त किया। तो खटवंग महाराज बड़े महान राजा हुए, जहां तक कि जो देवी देवता हैं वो खटवंग महाराज को आमंत्रित करते हैं कि आप हमारे इंद्रलोक में आइए, स्वर्गलोक में आइए। कभी-कभी उनको इनवाइट करते हैं, आमंत्रित करते हैं कि आप हमारी तरफ से असुरों के साथ युद्ध कीजिए। और खटवंग महाराज एक बार इंद्र की तरफ से असुरों के साथ युद्ध करने के लिए गए। इतना लंबा समय बीत गया, उस पूरी अवधि के बाद देवता बड़े प्रसन्न हुए कि हम आपको कुछ वरदान देना चाहते हैं। तो खटवंग महाराज ने क्या बोला?
आप सबसे पहले मुझे ये बताइए कि मेरे जीवन की कितनी अवधि शेष बची है, मेरे जीवन का कितना समय शेष बचा है। तो इंद्र ने ध्यान लगाया और उनको बोला कि वास्तव में आपके जीवन का सिर्फ एक मुहूर्त जितनी अवधि शेष बची है। तो कुछ लोग बोलते हैं एक मुहूर्त, जैसे एक पल भी बोल देते हैं इसको कि आपके जीवन का सिर्फ एक पल, एक क्षण बचा है। और जो वास्तविक शब्द है वो क्या है, आपके जीवन का एक मुहूर्त का समय शेष बचा है। और एक मुहूर्त कितना होता है, ये 40-45 मिनट की अवधि। तो आपके जीवन के एक मुहूर्त की अवधि शेष बची है। तो खटवंग महाराज ने बोला धन्यवाद आपका, मुझे आपसे कुछ नहीं चाहिए। और उन्होंने सबको छोड़ छाड़ कर पूरी तरह से अपने आप को भगवान को समर्पित किया, भगवान का स्मरण करने लगे और उन्होंने उससे अपने जीवन का परम लक्ष्य, परम सिद्धि को प्राप्त किया। तो खटवंग महाराज ने एक पल में सफलता प्राप्त की। आपके पास तो 7 दिन की अवधि शेष है, आप बैठिए, मैं आपको भगवान की कथाओं का श्रवण कराऊंगा। तो शुकदेव गोस्वामी जो इस बात के लिए प्रचलित हैं कि वो किसी भी जगह पर अधिक समय पर नहीं ठहरते, तो यहां पर लोक कल्याण के लिए, परीक्षित महाराज के कल्याण के लिए 7 दिन तक बैठकर परीक्षित महाराज को कथा श्रवण करा रहे हैं। तो उनका उद्देश्य क्या है? जन कल्याण, दूसरों का उद्धार करना। तो हमारे जीवन में भी हमें ये गुण धारण करने चाहिए कि हम दूसरों का उद्धार करने के लिए, दूसरों का कल्याण करने के लिए कितने बाध्य हैं, हम कितने उत्सुक हैं दूसरों का कुछ उद्धार करने के लिए, हम कितना अपने कंफर्ट जोन से बाहर आकर दूसरों के लिए कुछ करने के लिए उत्सुक हैं। तो परीक्षित महाराज और शुकदेव गोस्वामी जी, उनका संवाद आरंभ हुआ। शुकदेव गोस्वामी जी ने बहुत सारी कथाओं का श्रवण कराया, 7 दिन में इस भागवत कथा का श्रवण कराया। और भागवत कथा के, भागवत के जो 10 विषय हैं, भागवत के 10 विषय क्या हैं? श्री शुक उवाच अत्र सर्गो विसर्गश्च स्थानम पोषणम ऊतयः मनवंत्रैशानुकथा निरोध मुक्ति आश्रय। तो इस भागवत में 10 विषयों का वर्णन किया गया। सर्ग, विसर्ग, स्थान, पोषण, ईशानुकथा, मनवंत्र, निरोध, मुक्ति, आश्रय, कि भगवान कैसे इस संसार की सृजन करते हैं, कैसे इसका पालन करते हैं, समय की अवधि क्या है, समय की गति क्या है, और भगवान कैसे अलग-अलग अवतार ग्रहण करते हैं अपने भक्तों की रक्षा करने के लिए, भक्तों का उद्धार करने के लिए, और कैसे भगवान सभी के आश्रय हैं, सबको कैसे वो मुक्ति प्रदान करते हैं, और कैसे समय-समय पर भगवान इस सृष्टि का विध्वंस भी करते हैं। तो इन सब 10 विषयों का वर्णन किया गया।
तो इस भागवत में जो दस विषय आते हैं, तो हमें सिस्टमैटिकली इस भागवत कथा का श्रवण करना चाहिए, क्योंकि शुकदेव गोस्वामी जी कथा बताते बताते क्या बता रहे हैं कि जो व्यक्ति भगवान की कथाओं का श्रवण नहीं कर रहा, तो हर सूर्य के उदय होने से और सूर्य के अस्त होने से उसकी जो जीवन लीला है वो घटती जा रही है, जीवन की अवधि समाप्त होती जा रही है। पर जो व्यक्ति अपने जीवन का सदुपयोग कर रहा है भगवान की कथाओं का श्रवण करने के लिए, उसका जीवन वास्तव में सार्थक है। बाकी सब व्यक्तियों का तो जीवन नष्ट हो रहा है सूर्य के उदय होने से और अस्त होने से। तो शुकदेव गोस्वामी वर्णन करते हैं कि भगवान सबके सुहृद हैं, भगवान समदर्शी हैं। समदर्शी का अर्थ क्या है? सम्यक दृष्टि। भगवान की सभी के प्रति एक जैसी दृष्टि है, सभी को एक भाव से देखते हैं। तो भगवान कभी किसी का पक्षपात नहीं करते, सभी भगवान की ही संतान हैं। तो फिर ऐसा क्यों प्रतीत होता है कि भगवान ने किसी का पक्ष लिया और किसी को कष्ट की परिस्थिति प्रदान की? तो वास्तव में ये भगवान के द्वारा दी हुई परिस्थिति नहीं है, ये जीव के स्वयं के कर्मों की वजह से उसको ये सब परिस्थितियां प्राप्त होती हैं। जैसे सूर्य का प्रकाश है वो सभी के लिए एक समान से उपलब्ध है। सूर्य सभी को अपना प्रकाश प्रदान करता है, वो किसी के साथ भेदभाव नहीं करता कि मैं इस व्यक्ति को अपना प्रकाश दूंगा उसको अंधकार में रखूंगा। सूर्य का प्रकाश सभी के लिए एक समान उपलब्ध है। पर अगर कोई व्यक्ति अपने घर में घुसकर सब खिड़कियां दरवाजे बंद करके सिर्फ अपना एसी चलाकर बैठ जाए कि मुझे तो सूर्य का प्रकाश नहीं चाहिए, सूर्य की किरणें नहीं चाहिए, जब उसने स्वयं ही अपने घर के खिड़की दरवाजे बंद कर लिए तो सूर्य की किरणें कैसे प्रवेश करेंगी? तो अगर कोई व्यक्ति स्वयं ही भगवान से विमुख होना चाहे, भगवान के दिए हुए नियमों का पालन न करे, तो भगवान उसका कल्याण कैसे करेंगे? भगवान सभी से प्रेम की भावना रखते हैं, भगवान सभी के पिता के समान हैं। जैसे अगर एक पिता के तीन पुत्र हैं और तीन में से दो पुत्र पिता से दूर रहते हैं, पिता की कोई बात सुनना नहीं चाहते, पिता से कुछ निर्देश नहीं लेना चाहते, तो पिता ज्यादा से ज्यादा क्या बोलेगा, आप जहां भी हो सुखी रहो। पर एक तीसरा पुत्र है जो अपने पिता के पास रहता है, पिता की सेवा करना चाहता है, पिता का आज्ञाकारी है, पिता की सब निर्देशों का पालन करता है, तो उस पुत्र के प्रति पिता का विशेष स्नेह होगा। तो उसी तरह से जो व्यक्ति भी भगवान से विमुख होकर रहना चाहते हैं तो वो अपने कर्म का फल भुगतते हैं। और भगवान अपने भक्तों के प्रति जो भगवान के सेवा में लीन रहते हैं, भगवान के दिए हुए नियमों का, धर्म का पालन करते हैं, भगवान उनके प्रति विशेष कृपा करते हैं। bhagvat geeta में भी भगवान क्या बोलते हैं? समोहम सर्वभूतेषु न मम द्वेष्योस्ति न प्रिय।
ये भजंती तु माम भक्त्या मयि ते तेषु चाप्यहम। ना मैं किसी से द्वेष करता हूं, ना मैं किसी से कुछ विशेष स्नेह करता हूं, मैं सभी से समभाव रखता हूं। पर जो मेरे भक्त हैं, जो मेरा भजन करते हैं, वो मुझ में हैं और मैं उनमें हूं, उनके प्रति मेरा विशेष स्नेह है। तो ये एक पिता के भांति हैं। जैसे इस संसार में भी पिता अपने तीन पुत्रों के साथ अलग-अलग व्यवहार करेगा, पर वो बुरा किसी का नहीं चाहता, वो सभी को अपना संपत्ति अच्छे से प्रदान करता है, सभी की सहायता करता है। पर जो पुत्र उसका आज्ञाकारी है उसके प्रति उसका विशेष स्नेह है। तो इस संसार में जीव अपने ही दिए किए हुए कर्मों का फल भोगता है। इस जीव, इस संसार में हर जीव तीन गुणों के प्रभाव में है। ये सत्व गुण, तमोगुण और रजोगुण, ये तीन गुणों का प्रभाव, कभी सत्व गुण का प्रभाव अधिक होता है और तमोगुण और रजोगुण का प्रभाव कम हो जाता है। कभी रजोगुण का प्रभाव अधिक होता है और सत्वगुण और तमोगुण का प्रभाव दब जाता है। कभी तमोगुण का प्रभाव बढ़ता है और सत्वगुण और रजस गुण का प्रभाव कम होता है। तो इन तीन गुणों के प्रभाव में जीव कार्य करता है। तो जब सत्व गुण का प्रभाव बढ़ता है तो धर्म बढ़ता है, देवता समर्थ होते हैं, देवता सशक्त बनते हैं। और जब तमोगुण का प्रभाव बढ़ता है तो व्यक्ति की जो इंद्र तृप्ति की भावना है वो अधिक प्रबल रहती है। तो धर्म कमजोर पड़ता है, देवता कमजोर पड़ने लगते हैं। पर ये जो तमोगुण का प्रभाव है वो इतना चंचल है कि वो ज्यादा अधिक समय तक नहीं रहता। तो ये तमोगुण और रजोगुण का प्रभाव की वजह से व्यक्ति अलग-अलग कार्य करते हैं, अपनी इंद्र तृप्ति का कार्य करते हैं, इंद्र भोगों में लगे रहते हैं। जो असुर है, असुर का अर्थ क्या है? असुरमन, जो अपने प्राण में ही रमन करे, जिसको अपने प्राण बहुत प्रिय हैं, जो सिर्फ अपनी इंद्रिय तृप्ति करना चाहता है, उसके लिए चाहे उसको दूसरों को जितना भी कष्ट क्यों ना देना पड़े, तो वो व्यक्ति असुर है। तो जो असुर हैं वो भगवान से विमुख होकर सिर्फ अपनी इंद्रिय तृप्ति करना चाहते हैं, इसीलिए उनको संकटों का सामना, कष्टों का सामना करना पड़ता है। तो ये असुर प्रवृत्ति क्या है कि दूसरों के बारे में विचार ना करके सिर्फ अपने स्वार्थ के बारे में सोचना, अपनी इंद्रिय तृप्ति के बारे में सोचना। एक बार भगवान ने सब असुरों और देवताओं के लिए भोज का प्रबंध किया। तो एक तरफ असुर और एक तरफ देवता, एक कमरे में भोजन का प्रबंध किया गया, एक टेबल के ऊपर बहुत सारे व्यंजन लगाए गए और सब असुरों को बोला गया कि आप जितना चाहे जो चाहे सब खा सकते हैं, पर एक शर्त है, कि आपका जो हाथ है, आपकी जो कलाई है, वो मुड़नी नहीं चाहिए, आपका हाथ सीधा रहना चाहिए, जितना मर्जी भोजन उठाओ और खाओ। तो देवताओं को भी और असुरों को भी ये सेम शर्त रखा गया। तो दो अलग-अलग कमरों में असुरों के लिए और देवताओं के लिए भगवान ने भोजन का प्रबंध किया। तो एक कमरे में असुर, जहां पर सब असुरों को रखा गया, उस कमरे का दृश्य क्या था? सब असुर उस टेबल के आसपास खड़े हुए, सब भोजन को देख रहे हैं, इतना अच्छा अच्छा भोजन व्यंजनों का प्रबंध किया गया, और सभी सोच रहे हैं कि शर्त क्या है, हमारी कलाई नहीं मुड़नी चाहिए, पर अगर कलाई को मोड़ेंगे नहीं तो खाना उठाकर मुंह में डालेंगे कैसे? तो उस कमरे की जो दशा थी वो देखने वाली थी। सभी अपना मुंह खाने में डाल रहे हैं, अपना मुंह पूरा उसके अंदर डाल रहे हैं। सभी की जो परिस्थिति वो क्या है, वो जानवरों के समान, सभी अपना जानवरों के जैसा व्यवहार कर रहे हैं। तो जो व्यक्ति सिर्फ अपना स्वार्थ चाहता है, जो जानवर के स्तर पर उतर आए, वो व्यक्ति असुर के समान है। और देवताओं के कमरे का दृश्य क्या था, जहां पर देवताओं को रखा गया, सभी देवता भी उस टेबल के आमने सामने खड़े हुए, उस सारे व्यंजन को देखा कि इतना इतना स्वादिष्ट व्यंजन रखा गया है, पर इसको खाया कैसे जाए कलाई को बिना मोड़े। तो उन्होंने एक युक्ति लगाई, सभी देवता आमने सामने खड़े हुए, तो एक अपने हाथ से व्यंजन उठाता और दूसरे के मुंह में डालता। देखिए, अपने मुंह में डालने के लिए कलाई को मोड़ना पड़ेगा, पर उठाकर सीधा सीधा दूसरे के मुंह में डालने के लिए कलाई को मोड़ने की आवश्यकता नहीं है। तो उस कमरे का दृश्य क्या था कि सभी बड़े मित्री भाव से एक दूसरे को भोजन करा रहे हैं। तो जो व्यक्ति अपने स्वार्थ का त्याग करके जो दूसरों के लिए भी सहायता करे, दूसरों का भी उद्धार करे, जो भगवान के दिए हुए सिद्धांतों का, नियमों का पालन करे, तो भगवान को प्रिय है। जो असुर है वो जानवरों के स्तर पर जाकर, सी आज का जो मनुष्य है वो असुर बन चुका है। आजकल जानवर भी अपनी मर्यादा में रहता है, पर जो मनुष्य है वो अपनी मर्यादा को त्याग कर जानवर के से भी नीचे हो गया है। जो गाय है वो घास ही खाएगी, गाय अपना दूध तक नहीं पीती। जो शेर है वो मांस ही खाएगा, शेर मर जाएगा पर घास नहीं खाएगा। तो इनकी मर्यादा है। तो जानवर भी अपनी मर्यादा का पालन करते हैं। जो पक्षी है उसके सामने आप जितना मर्जी दाना रख दो, वो दो चार दाने चुगेगा और बाकी सब वहीं पर छोड़कर चला जाएगा। तो हर जीव अपनी मर्यादा में है, पर जो मनुष्य है वो जानवरों से भी नीचे गिर गया है, वो अपनी मर्यादा को भूल चुका है। मनुष्य हर कुछ खाएगा, उसको मांसाहार भी करना है, शाकाहार भी करना है, उसको सी फूड भी चाहिए, वो केकड़े तक को खाने के लिए तैयार है। आजकल लोग न जाने क्या क्या खाते हैं कि सोचकर भी घिन आने लगती है।
तो मनुष्य मनुष्य के स्तर से, जानवरों के स्तर से भी नीचे गिर चुका है और असुर के स्तर पर पहुंच चुका है। तो इसलिए उसको अपने कर्मों का पालन, जो फल भुगतना पड़ता है, इतने कष्टों का सामना करना पड़ता है। तो ये वास्तव में ये तीन गुणों का प्रभाव है जिसकी वजह से इंसान को इन सब चीजों का भुगतान करना पड़ता है। पर भगवान सबके लिए सुहृद हैं, सबके लिए समदृष्टि हैं, सबके प्रिय हैं। तो क्या आप कोई उदाहरण से इसको समझा सकते हैं? अगर भगवान असुरों का भी संहार करते हैं तो वो भी उनके ही कल्याण के लिए है। जब परीक्षित महाराज को ये बताया गया तो परीक्षित महाराज को ये जिज्ञासा हुई कि आप मुझे कुछ उदाहरण से समझाइए। तो शुकदेव गोस्वामी युधिष्ठिर महाराज के राजसूय यज्ञ का वर्णन करते हैं कि युधिष्ठिर महाराज के राजसूय यज्ञ में भगवान ने शिशुपाल का वध किया। शिशुपाल जो भगवान का इतना द्वेषी था, जब भगवान ने उसका वध किया तो शिशुपाल को भी मुक्ति प्राप्त हुई। शिशुपाल की आत्मा उसके शरीर से निकलकर भगवान के चरणों में लीन हो गई, भगवान के चरणों में प्रवेश कर गई। तो शिशुपाल को भी भगवान ने मुक्ति प्राप्त प्रदान की। तो ये सब घटना कैसे हुई? तो भगवान जब युधिष्ठिर महाराज के राजसूय यज्ञ में आए, राजसूय यज्ञ में किसी की अग्र पूजा किए जाने का प्रावधान था। तो जब ये बात आई कि किसकी अग्र पूजा की जाए, तो पांडवों में जो सबसे छोटे थे सहदेव, वो सभा में खड़े हुए और उन्होंने बोला कि इस सभा में श्री कृष्ण के सिवाय और कौन हो सकता है जिनकी अग्र पूजा की जा सके। वही सभी में, सभी पुरुषों में, सभी में श्रेष्ठ हैं, तो श्री कृष्ण की अग्र पूजा की जानी चाहिए। तो जैसे ही सहदेव ने अपना ये वचन कहा तो युधिष्ठिर महाराज ने भी हामी भरी और सभी वहां पर उपस्थित थे जो भीष्म पितामह और अन्य ऋषिगण, सभी ने उसका समर्थन किया। पर उस सभा में एक व्यक्ति ऐसा था जिसको बड़ा क्रोध हुआ, बड़ी ईर्ष्या हुई, शिशुपाल। तो शिशुपाल की हिस्ट्री क्या है, उसको भगवान से इतना द्वेष क्यों है? शिशुपाल का जब जन्म हुआ तो शिशुपाल वास्तव में भगवान कृष्ण के बुआ के लड़के, युधिष्ठिर महाराज के कजन, युधिष्ठिर महाराज की मासी के लड़के। तो ये युधिष्ठिर पांडवों के भी कजन हैं और भगवान कृष्ण के भी कजन हैं। तो जब शिशुपाल का जन्म हुआ तो शिशुपाल की चार भुजाएं थी और वो हमेशा रुदन कर रहे थे। और जब भगवान कृष्ण अपनी माता देवकी के साथ अपनी बुआ को मिलने आए, उनके बालक को देखने के लिए आए, तो उस समय पर भगवान कृष्ण ने, जो स्वयं भी एक छोटे बालक थे उस समय, उन्होंने शिशुपाल को अपनी गोद में उठाया। तो शिशुपाल के जन्म के समय पर यह आकाशवाणी हुई थी कि जिसके गोद में लेते ही इसके ये दो हाथ हैं वो झड़ जाएंगे, उसके हाथों से ही इसकी मृत्यु भी होगी। तो जैसे ही कृष्ण ने शिशुपाल को अपनी गोद में उठाया, उसके दो हाथ गायब हो गए। और शिशुपाल की माता ने जब ये देखा तो उन्होंने कृष्ण से प्रार्थना किया कि तुम मुझे ये वरदान दो, मुझे ये ये वर दो कि तुम मेरे पुत्र का वध नहीं करोगे। तो भगवान ने उस समय पर बोला कि मैं इसका वध नहीं करूंगा, मैं इसका वध क्यों करूंगा, मैं इसके सब अपराध क्षमा करूंगा। जब तक ये मेरे प्रति अपराध कर रहा है तब तक तो मैं इसको क्षमा करता रहूंगा, पर अगर इसने भक्तों के प्रति अपराध किया, भक्तों की निंदा की, तो मैं वो सहन नहीं करूंगा, तो मैं इसका वध कर दूंगा। अगर इसने मुझे वो अवसर दिया तब मैं इसको नहीं छोड़ूंगा। तो शिशुपाल, शिशुपाल का अर्थ क्या? शिशु का पालन करना। तो शिशुपाल की माता ने बोला मैं इस बालक का पालन पोषण बड़े अच्छे से करूंगी, इसको सब गुण प्रदान करूंगी, ये कभी किसी की निंदा नहीं करेगा, कभी किसी के प्रति द्वेष की भावना नहीं रखेगा, मैं इसको बड़े अच्छे से पालन पोषण करूंगी। पर शिशुपाल जैसे जैसे बड़ा होता गया, उसकी भगवान कृष्ण के प्रति जो द्वेष है वो द्वेष की भावना और और बढ़ती गई। उसके हृदय में भगवान कृष्ण के प्रति इतना द्वेष, और उसका द्वेष की जो कोई सीमा नहीं रही जब भगवान कृष्ण ने रुक्मणी का अपहरण किया। ये शिशुपाल का रुक्मणी के साथ विवाह निश्चित हुआ। जो रुक्मणी का भाई था रुक्मी, वो शिशुपाल और जरासंध का मित्र था और वो शिशुपाल के साथ रुक्मिणी का विवाह करना चाहता था। पर रुक्मिणी को भगवान कृष्ण के प्रति बड़ा आकर्षण था। उन्होंने भगवान कृष्ण के बारे में सुन रखा था, उनकी कथाओं का श्रवण किया था, कभी उन्होंने कृष्ण का दर्शन नहीं किया था, उनसे कभी फेस टू फेस मिले नहीं थे, पर उनको भगवान से प्रेम था। तो ऐसा नहीं है कि रुक्मिणी और कृष्णा कॉलेज में एक साथ पढ़ते थे, कैंटीन में समोसा चाय खा पीते थे और एक दूसरे से मिलते मिलते उनको एक दूसरे के प्रति प्रेम हो गया। जैसे आजकल की प्रेम कहानियां आरंभ होती हैं कॉलेज कैंटीनों से और लव मैरिज तक पहुंचती हैं। तो रुक्मिणी ने सिर्फ भगवान के बारे में सुना, उनके गुणों के बारे में सुना, उनकी कथाओं के बारे में सुना और भगवान के प्रति उनके हृदय में बहुत आकर्षण हुआ। और उन्होंने एक ब्राह्मण के हाथ संदेश भेजा कि मैं आपसे प्रेम करती हूं, मैं शिशुपाल से विवाह नहीं करना चाहती, मेरा जबरदस्ती शिशुपाल से विवाह किया जाता जा रहा है, आप कृपया करके आकर मेरी रक्षा कीजिए, मैं आपसे विवाह करना चाहती हूं। तो भगवान को वो पत्र ब्राह्मण के हाथ भेजा गया, भगवान को वो पत्र मिला, उन्होंने वो पत्र पढ़ा। तो रुक्मणी का क्या भाव था कि भगवान तो क्या है, गो ब्राह्मण हिताय च, भगवान तो गो और ब्राह्मणों की रक्षा करते हैं, ब्राह्मणों के हितकारी हैं। तो ब्राह्मण के हाथ वो संदेश भेजा गया, भगवान अवश्य आएंगे, मेरी रक्षा करेंगे। तो रुक्मणी का और शिशुपाल के विवाह का दिन आया, विवाह का अवसर था। रुक्मणी जी गौरी की पूजा करने के लिए गई गौरी के मंदिर में, और मंदिर में पूजा करके जब पूजा में प्रार्थना कर रही है कि कृष्ण आए और मुझे यहां से ले जाएं, और प्रार्थना करके जैसे ही वो बाहर निकली तो शिशुपाल भी वहां पर उपस्थित था अपनी सेना को लेकर, क्योंकि शिशुपाल को भी ये भय था कि कृष्ण कभी भी आ सकता है इस विवाह में विघ्न डालने के लिए। तो शिशुपाल और रुक्मणी आमने सामने हैं, उनके बीच में कुछ फीट की दूरी होगी, और उस समय पर भगवान कृष्ण वहां पर आए तेज गति से अपने रथ पर, और रुक्मिणी का हाथ पकड़कर उनको अपने रथ पर बिठाकर ले गए शिशुपाल के सामने से। और शिशुपाल वहां पर सामने खड़ा हुआ देखता रहा, जैसे एक गिद्ध के सामने से सिंह आकर एक हिरण का अपहरण करके ले जाए, हिरण का शिकार करके ले जाए। एक गिद्ध के सामने अगर एक हिरण खड़ा हो, गिद्ध सोच रहा होगा कि ये तो अभी मेरा शिकार है, पर उसी समय पर वहां पर एक सिंह आए और गिद्ध की आंखों के सामने से उस हिरन के ऊपर झपट्टा मारकर उसको ले जाए। तो शिशुपाल की दशा वैसी थी। भगवान एक सिंह के समान आए और रुक्मणी का अपहरण करके वहां से ले गए, और शिशुपाल में उनका पीछा किया, उनके साथ युद्ध करने की चेष्टा की, और पर भगवान ने उनको हरा दिया उस युद्ध में। तो शिशुपाल के सामने से जब उनकी होने वाली पत्नी का, जिनको वो अपनी पत्नी के समान समझ रहे थे, उनका अपहरण किया गया, तो उनका भगवान के प्रति द्वेष और भी बढ़ गया कि ये कृष्ण कौन है, ये क्या समझता है अपने आप को, ना तो इसके माता पिता का पता, ना ये पता कहां से आया, कौन है ये, कि क्षत्रिय है, ये वैश्य है, ये शूद्र है। तो उनको इतना द्वेष। और शिशुपाल, शिशुपाल का जो मेंटर था, जो गाइड था, वो कौन था? जरासंध। तो जरासंध ने भी कृष्ण के साथ बहुत बार युद्ध किया, सतारह बार उन्होंने भगवान से युद्ध किया और हर बार भगवान ने उनको हरा दिया पर जीवित छोड़ दिया। और अंत में फाइनली भगवान ने मथुरा को छोड़कर द्वारिका में जाकर रहने का निश्चय किया। और शिशु और जरासंध को लगा कि इस बार मैंने विजय प्राप्त की, कि इतने बार हारने के बाद भी मैंने अपना साहस नहीं छोड़ा और अंत में मुझे विजय प्राप्त हुई। तो वो शिशुपाल का उत्साह बढ़ा रहा है, उसको एनकरेज कर रहा है कि देखो मैंने भी इतनी बार प्रयत्न किया, मैंने हार नहीं मानी, तो तुम्हें भी हार नहीं माननी चाहिए।
तो शिशुपाल का भगवान के प्रति इतना द्वेष बढ़ता गया, बढ़ता गया, और इस राजसूय यज्ञ में जब शिशुपाल ने यह सुना कि कृष्ण की अग्र पूजा की जाए तो उसने द्वेषपूर्ण खड़े होकर भगवान की निंदा करनी आरंभ की, उनको अपशब्द बोलने शुरू किए कि तुम हो कौन, तुम्हारा ना तो जन्म का पता है कि तुम्हारा जन्म कहाँ हुआ, तुम किसके पुत्र हो, कौन हो तुम। पर भगवान उसकी निंदा को भी स्तुति समझ रहे हैं। भगवान, भगवान कौन है, कौन जान सकता है, सभी वेद भगवान की वंदना करते हैं। जाहि अनादि अनंत अछेद अभेद सुवेद बतावही। सभी वेद भगवान के बारे में क्या बता रहे हैं कि भगवान अनंत है, उसको कोई नहीं जान सकता, भगवान के माता पिता कोई नहीं है, भगवान अखंड हैं, अछेद हैं। तो शिशुपाल जो भगवान की निंदा कर रहा है कि तुम कौन हो, किसके पुत्र हो, तुम यशोदा नंदन हो कि देवकी नंदन हो, कोई नहीं जानता। तो भगवान बोल रहे हैं हाँ ये सही है, मेरे बारे में कोई नहीं जानता। तो भगवान उसको स्तुति की तरह ले रहे हैं। जैसे जरासंध, जरासंध ने भी जब भगवान की निंदा की तो भगवान ने उसको स्तुति के रूप में स्वीकार किया। जब भीम और अर्जुन को लेकर जरासंध को मारने के लिए गए, जरासंध से द्वंद्व युद्ध करने के लिए, तो भीम और जरासंध का द्वंद्व युद्ध हो रहा था। कितने दिन तक वो द्वंद्व युद्ध चला, पर भीम जरासंध को मार नहीं पा रहा था। भीम ने बहुत बार जरासंध के शरीर को दो टुकड़ों में काट दिया, तोड़ दिया, और जब उनके शरीर को दो हिस्सों में तोड़कर फेंकते थे तो वापस में आकर जुड़ जाते थे। तो जरासंध को नया शरीर प्राप्त होता, वो नई ऊर्जा से फिर से आ जाते लड़ने के लिए। और भीमसेन अपना जो बल था, जो ऊर्जा थी, उनकी वो क्षीण होती जा रही थी। तो भगवान ने भीमसेन को एक निर्देश देने के लिए, उनको एक युक्ति देने के लिए उन्होंने एक तिनका उठाया और तिनकों को दो हिस्सों में काटकर भगवान ने उनको इशारे से दिखाया कि आप इनको एक दूसरे से इधर मत फेंको, ऑपोजिट डायरेक्शन में फेंको, विपरीत दिशा में फेंको। और जरासंध ने कृष्ण को ये संकेत देते हुए देखा और जरासंध को भय हुआ कि अब मेरी मृत्यु निश्चित है, मेरी मृत्यु का जो राज है वो भीमसेन को ब-, कृष्ण ने समझा दिया। तो एकदम से कृष्ण को बोला, उनकी निंदा करने लगा। तो भगवान को क्या बोल रहा है, हे पुरुषाधमा, हे बंधुहन, कि तुम अपने बंधु का हन, अपने बंधु को मारने वाले, तुमने अपने मामा का बंध किया, हे बंधुहन, हे पुरुषाधमा। पर भगवान ने उसकी जो निंदा थी उसको भी स्तुति के रूप में स्वीकार किया। पुरुषाधम, पुरुष अधम का अगर हम लिटरल मीनिंग देखें, पुरुषों में सबसे अधम, पर भगवान, भगवान इसका अर्थ क्या ले रहे हैं? पुरुषाधम, कि जिसके सामने सभी पुरुष अधम हैं, भगवान पुरुषोत्तम हैं जिनके आगे सभी अधम हैं। तो भगवान बोले वाह वाह, तुम मेरी क्या स्तुति कर रहे हो। और दूसरा उसने भगवान की क्या निंदा किया? बंधुहन, कि तुम बंधु का हत्या करने वाले हो, बंधु का हनन करने वाले हो, तुमने अपने मामा का वध किया। और भगवान भी इसको भी स्तुति के रूप में ले रहे हैं, बंधुहन, कि तुम हमारे बंधुओं का हत्या करते हो। हमारे बंधु क्या हैं? हमारे बंधु हमारे माता पिता, हमारे भाई बंधु, हमारे मित्र। तो ये वास्तव में हमारे बंधु नहीं है। हम किसको अपना परम बंधु मानते हैं? तो ये बंधु, माता पिता, भाई बंधु, ये तो इस जन्म के अंत में हमसे बिछड़ जाएंगे। जैसे ही जीवन नष्ट होता है, मृत्यु होती है, तो मृत्यु के समय पर सभी छूट जाते हैं। पर जन्म आफ्टर जन्म, जन्मांतर जन्मांतर, हमारा सबसे उत्तम बंधु कौन है, किसको मानते हैं? ये माया। इस माया के साथ हमें बड़ा प्रेम है, इस माया के बंधन में हम जकड़े रहते हैं। और भगवान उस माया रूपी बंधु का हनन करने वाले हैं। मम माया दुरत्तया, भगवान बोलते हैं ये मेरी माया बड़ी दुरत्य है, बड़ी प्रबल है, पर कौन इसको काट सकता है? जो मेरी शरण ग्रहण करता है। तो भगवान अपनी कृपा से हमें उस माया से बचाते हैं, उस माया का हनन करते हैं। तो भगवान ने उस निंदा को भी स्तुति के रूप में देखा। तो उसी तरह से जब शिशुपाल भगवान की निंदा कर रहा है द्वेषपूर्ण, तो भगवान उसको स्तुति के रूप में ले रहे हैं। तो शिशुपाल ने भगवान की बहुत निंदा की। तो यहां पर बोला जाता है कि सौ तक भगवान ने बोला था कि सौ निंदा को मैं स्वीकार करूंगा, सौ से अधिक जब निंदा करेगा तब मैं इसका वध कर दूंगा। तो देखिए हुआ कैसे कि शिशुपाल ने सौ तक भगवान की निंदा की, और भगवान तीनों गुणों से परे हैं। भगवान के लिए निंदा और स्तुति एक समान है। जो व्यक्ति तीन गुणों के प्रभाव में है, वो सत्वगुण, रजोगुण, तमोगुण के प्रभाव में है, उसको ये मान सम्मान, निंदा, स्तुति से कुछ अंतर पड़ता है। पर जो व्यक्ति इन तीन गुणों के प्रभाव से ऊपर है, उसको स्तुति और निंदा एक समान है। तो भगवान को स्तुति और निंदा से कोई अंतर नहीं पड़ता। पर जैसे ही शिशुपाल ने भगवान की निंदा छोड़कर भगवान के भक्तों की निंदा करनी आरंभ की, जैसे ही उन्होंने युधिष्ठिर महाराज, सुखदेव और यहां तक कि भीष्म पितामह की निंदा करनी आरंभ की, तो उसी समय पर भगवान ने अपना सुदर्शन चक्र धारण किया और शिशुपाल का उसी सभा में उन्होंने सर धड़ से अलग कर दिया, उन्होंने उसकी हेड सर्जरी कर दिया।
तो भगवान ने उसी समय पर शिशुपाल का सर काट दिया, पर उस सभा में खून का एक भी छींटा तक नहीं गिरा, क्योंकि भगवान क्या है, भगवान सब जानते हैं, अज्ञ। तो भगवान को सब चीजों की जानकारी है। यहां पर यज्ञ का अवसर है, राजसूय यज्ञ होने जा रहा है, और अगर कुछ अपवित्र वस्तुएं यहां पर होंगी, रक्त गिरेगा, तो वो जो यज्ञ स्थली है वो नष्ट हो जाएगी, वो दूषित हो जाएगी। तो इसलिए भगवान ने शिशुपाल का वध किया, उसका सर धड़ से अलग कर दिया, पर खून का एक भी छींटा वहां पर नहीं गिरा। जन्मादि यतो अनवयादि तरतस। तो भगवान सब चीजों को जानते हैं, स्वराट इंडिपेंडेंट हैं भगवान। भगवान किसी के भी वश में नहीं है, नियंत्रण में नहीं है। भगवान सभी चीजों को अपने नियंत्रण में करते हैं, भगवान सब चीजों को जानते हैं। तो उस समय पर जैसे ही शिशुपाल का वध हुआ, युधिष्ठिर महाराज ने बड़ा विचित्र दृश्य देखा कि शिशुपाल की आत्मा उसके शरीर से निकलकर भगवान कृष्ण के चरणों में लीन हो गई, उसको भी मुक्ति प्राप्त हुई। और जैसे ही युधिष्ठिर महाराज ने ये देखा, उनको बड़ा आश्चर्य हुआ और उन्होंने नारद मुनि जी के पास जाकर अपनी शंका व्यक्त की कि उस समय पर नारद मुनि जी भी उस सभा में उपस्थित थे। तो नारद मुनि के पास जाकर युधिष्ठिर महाराज ने ये प्रश्न किया कि शिशुपाल तो इतना द्वेषी था, भगवान की निंदा कर रहा था, तो उसको ये सदगति कैसे प्राप्त हुई? तो नारद मुनि जी क्या बताते हैं कि अगर कोई किसी भी अवस्था में भगवान का स्मरण करे, चाहे वो द्वेष की अवस्था में श्रवण करे या स्मरण करे, या भगवान के प्रति प्रेम की अवस्था में, या भय की अवस्था में, या स्नेह की अवस्था में, तो हर अवस्था में अगर किसी भी अवस्था में भगवान का स्मरण करे तो उसको सदगति प्राप्त होती है। तो काम्या द्वेषात भयात स्नेहात यथा भक्त्या ईश्वरे मना, किसी भी तरह से अपने मन को अगर भगवान में लगाया जाए, काम के रूप में, द्वेष के रूप में, भय के रूप में, स्नेह के रूप में, या भक्ति भाव में, दास्य रूप में, तो उसको परम गति प्राप्त होगी। तो ब-, कितने ही उदाहरण हैं जिन्होंने भगवान को प्राप्त किया अपने अलग-अलग तरह से भगवान का स्मरण करके। गोप्या कामात् भयात् कंस द्वेषात् चेद्यादयो नृपः संबंधात् वृषणयात् स्नेहात् युजम भक्तया वयम विभो। तो नारद जी क्या बोल रहे हैं कि गोपियों ने भगवान के प्रति प्रेम की वजह से भगवान को प्राप्त किया। गोपियों का भगवान के प्रति इतना प्रेम था कि भगवान के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार हैं।
उनको किसी चीज की कोई चिंता नहीं है कि हमें क्या गति प्राप्त होगी। कंस, कंस ने भय के अवस्था में भगवान का स्मरण किया। कंस को हर परिस्थिति में यह भय लगा रहता था कि अभी कृष्ण यहां से आएगा, अभी कृष्ण वहां से आएगा। हर जगह पर उनको कृष्ण ही कृष्ण दिखाई देते थे। तो कंस हर समय पर भय की अवस्था में भगवान को स्मरण करता था। द्वेषात छेद्य आदियो नृपः, ये छेदी नरेश शिशुपाल और इसके जैसे और राजा जैसे जरासंध, इन्होंने द्वेष की अवस्था में भगवान का स्मरण किया और उनको भी सदगति प्राप्त हुई। संबंधाद वृष्णया, जितने भी ये वृष्णि हैं ये भगवान से संबंध की वजह से उनको अपने परिवार का सदस्य समझते हैं, इसलिए उस भाव से भगवान का स्मरण करते हैं और उन्होंने भगवान को प्राप्त किया। स्नेहाद युजम, तुम जो पांडवा हो, जो पांच पांडु भ्राता हो, तुमने भगवान को अपने स्नेह से प्राप्त किया। भक्त्या वयम, और हमारे जैसे भक्त जो हैं अपने भक्ति भाव से भगवान का स्मरण करते हैं और भगवान को प्राप्त करते हैं। तो किसी भी अवस्था में अगर भगवान का स्मरण किया जाए तो भगवान को प्राप्त किया जा सकता है। शिशुपाल को भगवान से द्वेष था, पर उसने द्वेष पूर्वक सदैव भगवान को याद किया। पर वेन के हृदय में इतना द्वेष था कि उसने बोला मैं भगवान को याद ही नहीं करूंगा। इतना द्वेष था इसके हृदय में कि उसने भगवान का कभी स्मरण नहीं किया, इसलिए उसको नरकों की प्राप्ति हुई। पर शिशुपाल को सदगति प्राप्त हुई। तो भगवान किसी से भेदभाव नहीं करते। तो कोई सोच सकता है कि फिर भक्तों में और ये द्वेषी में क्या अंतर हुआ, अगर उनको भी सेम सदगति प्राप्त हो सकती है। तो अंतर ये है कि अगर कोई द्वेषपूर्ण भगवान को स्मरण करता है, उसको भी सदगति प्राप्त होती है, तो उसको किस तरह की मुक्ति प्राप्त होगी। यहां पर पांच तरह की मुक्तियां का वर्णन किया गया है। सालोक्य, सारूप्य, सारुष्टि, सामीप्य एंड सायुज्य। इन पांच तरह की मुक्ति में कोई भगवान के ही धाम को प्राप्त करता है, उसी लोक में रहता है जहां पर भगवान रहते हैं, उसको भगवान जैसा रूप प्राप्त होता है, भगवान का सामीप्य प्राप्त होता है, भगवान जैसा ऐश्वर्य प्राप्त होता है। और पांचवी जो सबसे निम्न मुक्ति है वो क्या है? सायुज्य, कि उसको जो भगवान का ब्रह्म है, भगवान की जो ज्योति है, उसके अंदर लीन हो सकता है। तो जो जो द्वेषपूर्ण भगवान को याद रख सकते हैं, याद करते हैं, उनको इस तरह की मुक्ति प्राप्त हो सकती है। पर जो भक्तिपूर्ण, स्नेहपूर्वक, प्रेम पूर्वक भगवान का स्मरण करते हैं, वो भगवान के धाम को प्राप्त करते हैं, जहां पर उनको भगवान की सेवा प्राप्त होती है। तो सायुज्य मुक्ति में भगवान की सेवा नहीं है, वो प्रकाश में लीन हो सकते हैं, यहां पर उनको भगवान का प्रेम प्राप्त नहीं होता, भगवान की कोई सेवा प्राप्त नहीं होती।
पर शिशुपाल का जो केस था वो इससे भी ऊपर था। शिशुपाल को तो भगवान का पार्षद का पद प्राप्त हुआ। तो नारद मुनि युधिष्ठिर महाराज को बताते हैं कि शिशुपाल वास्तव में कौन था, कि वास्तव में भगवान का पार्षद था। शिशुपाल और दंतवक्र ये भगवान के पार्षद थे, जय विजय। एक बार उनको एक श्राप मिला, उस श्राप की वजह से उनको भगवान का धाम में भगवान का जो निकटता थी उसको छोड़कर इस मृत्यु लोक में आना पड़ा। उनके तीन जन्म हुए। पहले जन्म में वो हिरण्याक्ष और हिरण्यकशिपु बने। भगवान ने वराह रूप में अवतार लेकर हिरण्याक्ष का वध किया और जो हिरण्यकशिपु था वो भगवान का इतना द्वेषी था, उसका पुत्र भगवान का इतना बड़ा भक्त था और हिरण्यकशिपु अपने पुत्र प्रहलाद को मारना चाहता था। वो प्रहलाद अपना इतना आज्ञाकारी था अपने पिता का, इतना गुणवान था, उसके अंदर इतने सद्गुण थे, फिर भी हिरण्यकशिपु अपने पुत्र प्रहलाद का वध करना चाहता था। तो भगवान ने नरसिंह रूप लेकर हिरण्यकशिपु का वध किया। फिर वो रावण और कुंभकर्ण के रूप में प्रकट हुए और भगवान ने मर्यादा पुरुषोत्तम राम अवतार लेकर रावण और कुंभकर्ण का वध किया, उनका उद्धार किया। और तीसरी बार ये शिशुपाल और दंतवक्र के रूप में पैदा हुए और भगवान ने कृष्ण अवतार में, कृष्ण रूप में इनका वध किया और इनका उद्धार किया और इनको वापस भगवान का सानिध्य प्राप्त हुआ। तो जब नारद जी युधिष्ठिर महाराज को ये कथा का वर्णन कर रहे हैं, जो कि शुकदेव गोस्वामी जी परीक्षित महाराज को सुना रहे हैं वही वर्णन, तो परीक्षित महाराज के हृदय में ये प्रश्न आया कि गुरुदेव आप इतनी कथा का श्रवण करा रहे हो, आप थोड़ा धीरे जाइए, मुझे बड़े विस्तार से इनका श्रवण करना है। मेरे हृदय में ये जिज्ञासा आ रही है कि कैसा ऐसा महान श्राप हो सकता है कि भगवान के पार्षद को वैकुंठ धाम छोड़कर इस मृत्युलोक में आना पड़ा, इस धरती पर आना पड़ा। कौन ऐसे महान लोग थे जिन्होंने भगवान के पार्षद जय विजय को श्राप दे दिया? तो ऐसा क्या श्राप था, मुझे थोड़ा विस्तार में बताइए। तो प्रहलाद इतना आज्ञाकारी था, इतने उसके अंदर सद्गुण थे, तो इसका पिता अपने पुत्र का क्यों वध करना चाहता था? तो आप इस कथा का मुझे विस्तार से श्रवण कराइए। ये परीक्षित महाराज के पास सात दिन की अवधि है सिर्फ। तो परीक्षित महाराज सोच सकते हैं कि ठीक है, आप मुझे जो सुनना है सुनो और मेरा जो मृत्यु है वो तो निकट आने ही वाली है, मेरी तो मृत्यु होने ही वाली है। पर परीक्षित महाराज कथा का श्रवण इतने लीन होकर, इतने ध्यान पूर्वक कर रहे हैं। जब परीक्षित महाराज को ये बोला गया कि आप थोड़ा विश्राम कर लीजिए, अभी दो दिन तीन दिन हो गए हैं कथा का श्रवण करते हुए, थोड़ा जलपान कर लीजिए, थोड़ा विश्राम कर लीजिए, तो परीक्षित महाराज ने बोला मैं आपके मुख से भगवान की कथाओं का अमृत पान कर रहा हूं, तो मुझे कोई भूख प्यास नहीं है, मुझे कुछ शारीरिक कष्ट नहीं है, आप मुझे निरंतर भगवान की कथा का अमृत पान कराइए। तो परीक्षित महाराज के अंदर इतना भाव है, इतना भगवान की कथाओं के प्रति प्रेम है कि वो निरंतर उसका श्रवण करते रहना चाहते हैं। और जैसे ही कुछ ऐसी बात बोली शुकदेव गोस्वामी ने, वो बोलते आप मुझे थोड़ा विस्तार से बताइए और बताइए, थोड़ा विस्तार कीजिए इसका। तो हमारे साथ क्या होता है, हम कथा सुनते हैं, दो घंटे तीन घंटे की कथा सुनते हैं, तो कभी-कभी हमारे मन में क्या भाव होता है कि जल्दी कब खत्म होगी ये, दो घंटे हो गए, ढाई घंटे हो गए, कब प्रभु जी कथा खत्म करेंगे, कब थोड़ा भोजन खाने को, प्रसाद खाने को मिलेगा। अगर कोई प्रश्न भी आए दिमाग में तो हम वो प्रश्न पूछना नहीं चाहते, हम अपना जो शंका है उसको दूर नहीं करना चाहते कि चलो फिर कभी सोचेंगे, फिर कभी पूछेंगे ये शंका। तो परीक्षित महाराज के जैसा भाव हमारे हृदय में आना चाहिए कथा को ध्यान पूर्वक विस्तार से श्रवण करने का, कि बार बार सुनाइए और सुनाइए और सुनाइए। चैतन्य महाप्रभु ने भी जब प्रहलाद महाराज का, ध्रुव महाराज का कथा सुना तो बोलते थे और सुनाओ और सुनाओ, फिर से सुनाओ। तो उन्होंने सौ सौ बार प्रहलाद महाराज और ध्रुव महाराज का चरित्र सुना। तो यहां पर परीक्षित महाराज जी ने शुकदेव गोस्वामी जी से निवेदन किया कि आप मुझे इन कथाओं का विस्तार से वर्णन कीजिए। तो अभी शुकदेव गोस्वामी वो कथा का विस्तार से वर्णन करने जा रहे हैं, कैसे भगवान के जो पार्षद थे जय विजय, उनको श्राप मिला चतुष्कुमारों के द्वारा, और कैसे वो विभिन्न रूपों में आए और उनसे उनका जो सबसे पहला इस संसार के अंदर जन्म हुआ हिरण्याक्ष और हिरण्यकशिपु के रूप में, और कैसे भगवान ने उनका उद्धार किया। तो इन कथाओं का श्रवण हम विस्तार पूर्वक करेंगे। ग्रंथराज श्रीमद् भागवतम की जय, श्रील प्रभुपाद की जय, अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय।